अब आपके क्रॉप प्रोडक्शन वाला रह गया है। हालाँकि क्रॉप प्रोडक्शन से कुछ थोड़ा जो क्वेश्चन है थोड़े कम आते हैं, लेकिन ये भी देख लो। जैसे कि पैडी है, हालाँकि इसका हम वीडियो एक अलग से भी ला चुके हैं पैडी का, वो भी आप देख सकते हैं, ठीक है। वीट का भी हो चुका है, वारले का, इन सबका हो चुका है। देखो पैडी की अगर बात करें तो उसका साइंटिफिक नेम होता है ओराइजा सटाइवा और इसकी फैमिली होती है आपकी ग्रेमिनी, ठीक। जितने भी ग्रास कुल के होते हैं उन सबकी फैमिली ग्रेमिनी होती है। क्रोमोसोम्स की बात करें तो 24 होते हैं इसके अंदर और इसका उत्पत्ति स्थान इंडो बर्मा रीजन होता है, ठीक है। ये बात, यह बात आपको याद रखनी है। अच्छा, अगर देखो कि सबसे ज़्यादा जो पूरे वर्ल्ड का जो 90% है वो, वो आपके साउथ ईस्ट एशिया में ही होता है, ठीक है। जितना वर्ल्ड का 90% प्रोडक्शन है जो आपके राइस का, वो कहाँ होता है? साउथ ईस्ट एशिया में होता है। अच्छा, और ये स्टेबल फूड है, ये आप जानते हो। और इंडिया में जो है फर्स्ट पोजीशन है इसकी, ठीक है। जितने भी सीरियल्स हैं उन सब में सबसे ज़्यादा इंडिया में यही होता है, लेकिन वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा क्या होता है? वीट होता है, यानी गेहूँ होता है। राइस के अंदर छः से सात परसेंट प्रोटीन होती है, ठीक, और दो से ढाई परसेंट यानी टू से टू पॉइंट फाइव परसेंट क्या होता है? फैट होता है, ठीक, जब आप उसको मिलिंग करने ले जाते हो उस टाइम तक। अगर हलिंग परसेंटेज की बात करेंगे तो इसमें सिक्सटी सिक्स परसेंट जो है वो क्या होता है? हलिंग परसेंटेज होता है। अच्छा, यानी बात करें तो टू बाई थ्री यानी टोटल पैडी का टू बाई थ्री जो है इसमें आपका चावल निकलता है। अच्छा, जनरल जो क्रॉप होती हैं उनमें 400 से 500 लीटर पानी चाहिए एक किलो ड्राई मैटर पैदा करने के लिए, लेकिन राइस के अंदर 5000 लीटर पानी चाहिए एक किलो राइस पैदा करने के लिए, ठीक, याद रखना आप। जो मुख्यतः इसका लॉस होता है वो डिनाइट्रिफिकेशन से होता है नाइट्रोजन का, ठीक है, इसीलिए इसमें नीम कोटेड यूरिया या इसके अलावा अमोनियम सल्फेट का, अमोनियम सल्फेट से ही जो है फर्टिलाइजर का एप्लीकेशन करते हैं, ठीक। जब हम, जब हम लोग इसको लगाते हैं, ठीक है, जब इसमें हम लोग पडलिंग वडलिंग करके जब धान लगाते हैं तो उस समय पाँच सेंटीमीटर पानी भरा रहना चाहिए, ठीक। राइस के अंदर राइस जो होता है वो लाइसिन का भी इसके अंदर काफ़ी अच्छा सोर्स होता है, ठीक। राइसिन, लाइसिन इसके अंदर अच्छा अच्छा पाया जाता है और जो इसका मेन प्रोटीन होती है उसे हम लोग ओराइजिन बोलते हैं, ठीक। अगर प्री इमरजेंस वीडीसाइड की बात कर देंगे या हर्बिसाइड की बात करेंगे तो इसके लिए होता है प्रोपेनॉल, जिसका जो ट्रेड नेम है वो स्टेम एफ चौंतीस है, ठीक है। प्रोपेनॉल का क्या है? स्टेम एफ चौंतीस। एरिया प्रोडक्शन पूरे वर्ल्ड में एरिया जो है वो इंडिया में सबसे अधिक है, ठीक, दूसरे नंबर पर चाइना है, फिर इंडोनेशिया है, लेकिन जो प्रोडक्शन है वो चाइना में सबसे अधिक है, फिर इंडिया में है, फिर इंडोनेशिया में है। प्रोडक्टिविटी की बात करेंगे और उत्पादकता की बात करेंगे तो यूएसए, जापान और चाइना आ गए, ठीक। इंडिया में वेस्ट बंगाल, उत्तर प्रदेश, बिहार, ये आप करंट डेटा के बाद चेक कर लेना, और प्रोडक्शन में भी वेस्ट बंगाल, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, ठीक। प्रोडक्टिविटी में पंजाब है। अब देखो राइस की चौबीस स्पीसीज हैं जो अपने वर्ल्ड वाइड बड़ी फेमस हैं, लेकिन इसमें जो है आ, दो जो हैं वो कल्टीवेटेड हैं, ओराइजा सटाइवा और ओराइजा ग्लेबेरिमा, ठीक। ओराइजा सटाइवा में जो है तीन स्पीसीज आती हैं, एक इंडिका, एक जैपोनिका और जापानिका। इंडिका जो है अपने इंडिया में खूब फेमस है, ठीक, ये लेकिन ये बड़ी होती है और ये वीक होता है स्टीम, ठीक है, ये आप याद रखना। और इसकी जो लीव्स होती हैं वो ड्रॉपी होती हैं। जैपोनिका जो है जापान में काफ़ी उगाया जाता है। ट्रॉपिकल और टेम्परेट रीजन में, यानी सब ट्रॉपिकल और टेम्परेट रीजन में अच्छे से उगाया जाता है, ठीक। ये छोटे होते हैं, जापान के लोग छोटे होते हैं, ठीक, और तेज़ी से ग्रोथ करते हैं, और इसकी जो लीफ होती है वो नैरो होती है, या याद रखना आप लोग। अच्छा, जवानिका जो है ये बालू राइस बोलते हैं, ये मुख्यतः इंडोनेशिया में होता है, ठीक है, वाइल्ड स्पीसीज है। और राइजा ग्लेबेरिमा की बात करेंगे तो ये जो है वेस्ट अफ्रीका में, सिर्फ और सिर्फ वेस्ट अफ्रीका में ही उगाया जाता है। आगे बढ़ जाओ, उत्पत्ति स्थान बता चुके हैं इंडो बर्मा रीजन। राइस एक सेल्फ पॉलिनेशन क्रॉप है, ठीक, स्वयं परागित फसल है, और ये जो है कैरियोप्सिस, इसका फ्रूट का जो टाइप होता है वो कैरियोप्सिस होता है, ठीक। अच्छा, जो इसका टेस्ट वेट है, टेस्ट वेट का मतलब होता है एक हज़ार दानों का वजन, और इसका टेस्ट वेट पच्चीस ग्राम होता है, ठीक। लेकिन अगर इसके बासमती धान, बासमती राइस की बात करेंगे तो इसका टेस्ट वेट इक्कीस ग्राम होता है, ठीक। अच्छा, राइस के स्टेम को हम लोग क्या बोलते हैं, हॉल्म बोलते हैं, ठीक। और इसके जो पुष्पक्रम होता है उसे हम लोग पेनिकल बोलते हैं, ठीक। राइस एक सी थ्री प्लांट है, सी थ्री प्लांट का अंतिम प्रोडक्ट क्या होता है, फास्फोग्लिसरिक एसिड होता है। सी फोर प्लांट का क्या होता है, ऑक्सिलो एसिटिक एसिड होता है, ठीक। शॉर्ट डे प्लांट है, और इसके अलावा इसे हॉट एंड ह्यूमिड क्लाइमेट चाहिए, आप सब जानते हो। सॉइल के लिए इसका पीएच जो है, इसके लिए पहली बात तो आ, लोम क्ले यानी क्ले लोम सॉइल चाहिए, ठीक है। चिकनी मिट्टी इसके लिए ठीक ठाक रहती है, और इसके लिए पीएच 5.5 से 6.5 यानी स्लाइटली एसिडिक होना चाहिए, 5.5 से 6.5 तक होता है, ठीक है। अच्छा, सीजन की बात करें तो ये तीन सीजन में होता है, आ, इसको डिवाइड करते हैं आउस, अमन, बोरो। तो इसके लिए ट्रिक बताई थी हमने जब राइस पढ़ाया था, मजनू बोए सनम काटे, तो मजनू से क्या हो गया मई जून, ठीक, ये आउस का हो गया, और जा से क्या हो गया जून जुलाई, ये आपके अमन का हो गया। अब बोरो मतलब कि नाथ नवंबर दिसंबर, ये तीनों का बोने का टाइम है, आउस अमन बोरो का, ठीक। जो हमारे यहाँ मुख्यतः होता है वो अमन वाला होता है, जिसे हम लोग खरीफ बोलते हैं, ठीक। और सनम काटे तो सितंबर अक्टूबर, पाँच पाँच महीने जोड़ देना एक तरीके से, सॉरी पाँच महीने नहीं, सितंबर अक्टूबर याद रखना बस। सनम सितंबर अक्टूबर, नवंबर दिसंबर, और मार्च से मार्च अप्रैल, ठीक। पहली जो इसकी ड्वार्फ वैरायटी है वो टी एन वन है, जिसे हम लोग ताइचुंग नेटिव वन बोलते हैं, ताइवान से निकाली गई थी nineteen sixty four sixty five में। अच्छा, तो इसकी पहली हाई यील्डिंग ड्वार्फ वैरायटी है वो I R eight है। I R eight जो है वो किसका क्रॉस है, वो डी जी बूजीन और पेटा का क्रॉस है, ठीक, ये बात आप याद रखेंगे। और इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट जो कि लॉस वेनोस फिलीपींस में है, है ना, वो वहाँ से निकाली गई थी 1966 में, उन्नीस सौ छाछठ में। अच्छा, डी जी डी जी बूजिन का मतलब क्या होता है, ब्राउन टिप्ड शॉर्ट लेग्ड, ठीक है, ब्राउन टिप्ड शॉर्ट लेग्ड। अच्छा, जो इसकी वैरायटी है ताइचुंग नेटिव वन, जिसे टी एन वन बोलते हैं, ये उन्नीस सौ चौंसठ में निकाली गई थी, इंट्रोड्यूस करवाई गई थी, ठीक। अच्छा, 1965 में I R eight लाई गई थी, ठीक है। आगे देखो लॉस वेनोस फिलीपींस पे। पहली इसकी जो हाई यील्डिंग वैरायटी है जो सेमी ड्वार्फ होती है वो जो वो जया है, ये 1968 में यानी उन्नीस सौ अड़सठ में डॉक्टर शास्त्री के द्वारा निकाली गई थी। जया जो है वो टी एन वन और टाइप एक सौ इकतालीस का क्रॉस है, ये वाला आप, आपको पता है। अच्छा, टी एन वन और I R eight दोनों दोनों जो हैं वो मिरेकल राइस बोले जाते हैं, लेकिन टी एन वन वर्ल्ड का बोला जाता है, ठीक है, I R I R eight जो है वो इंडिया का बोला जाता है। थोड़ा इसमें मिसप्रिंट है, देख लेना। हाँ अच्छा, वर्ल्ड का I R जो ज-, आप अगर जाने, सॉरी सॉरी जया जो है वो इंडिया का बोला जाता है, और टी एन वन और I R eight सही है, टी एन एट और I R eight जो है ये दोनों जो है कहाँ बोले जाते हैं, वर्ल्ड के बोले जाते हैं। जया का प्रोडक्शन I R eight से अधिक होता है, ठीक है, और टी एन वन से अधिक होता है, लेकिन बात यह है कि ये जया अपने भारत की, भारत के क्लाइमेट में अच्छे से हो सकती है, ठीक, और टी एन वन और I R eight जो है पूरे विश्व में हो सकते हैं, ठीक, इसलिए पूरे विश्व के कहे जाते हैं। अच्छा, कटक उड़ीसा से दो वैरायटी अब जो काफ़ी फेमस हुई है, निकाली गई थी। पहली है मलिंगा और दूसरी है मासूरी। पहली वैरायटी कौन सी है? मलिंगा है और दूसरी है मासूरी है। अच्छा, म्यूटेंट वैरायटी की अगर बात करेंगे तो इसमें जगन्नाथ और सत्तारी आती है, ठीक है, जगन्नाथ आती है और सत्तारी आती है। अगर वेरी सुटेबल डायरेक्ट सीडलिंग की बात करेंगे तो डायरेक्ट सीडलिंग के लिए बाला आती है। कौन सी आती है बेटा? बाला आती है, ठीक है। बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट की बात करेंगे तो ये टी के एम सिक्स, कौन सी है? टी के एम सिक्स है, ठीक। सैलिनिटी टॉलरेंट की बात करेंगे यानी लवण सहनशील की बात करेंगे तो लुनिश्री काफ़ी फेमस है, इसके अलावा I R eight भी है, ठीक। जलमग्न कंडीशन यानी वाटर लॉक कंडीशन की बात करेंगे तो जलमग्न वैरायटी है, है ना। और जो पहली हाइब्रिड बासमती राइस की वैरायटी है वो पी आर एच टेन है। कौन सी है? पी आर एच टेन है, ठीक है। पहली जो हाइब्रिड राइस की वैरायटी इंडिया में है वो सी ओ आर एच वन है। कौन सी है? सी ओ आर एच वन। अच्छा, जो इसकी वैरायटी I R I से निकाली गई थी वो नॉरिन एट निकाली गई थी। नॉरिन एट एक याद रखना, ठीक है। नॉरिन टेन कैसा है? गेहूं की है। इसके अलावा पूसा दो, पूसा इक्कीस भी है और पंकज I R twenty, basmati तीन सौ सत्तर भी है। पूसा बासमती वन जो है ये पहली वर्ल्ड की पहली हाई यील्डिंग वैरायटी है, ठीक है। अच्छा, सीड रेट की अगर बात करेंगे तो इसकी सीड रेट अलग अलग मेथड से अलग अलग रहती है, ठीक है। जैसे कि जो इसकी ब्रॉडकास्टिंग सीड रेट है वो आपकी सौ के जी होती है प्रति हेक्टेयर, ठीक। ड्रिलिंग मेथड से साठ की साठ किलो पड़ता है प्रति हेक्टेयर। हाइब्रिड राइस पंद्रह किलो पड़ता है, ठीक। डेपोंग मेथड से एक से डेढ़ किलो या डेढ़ से तीन किलो तक पड़ता है, ठीक है, डेपोंग से पड़ता है, ये आप याद रखना। अच्छा, जब नर्सरी इसकी लगाओगे तो वन बाई टेन, ठीक, वन बाई टेन का रेशियो से नर्सरी पड़ती है, आप याद रखेंगे। और फर्टिलाइजर मैनेजमेंट, ठीक, फर्टिलाइजर में अगर बात करेंगे तो सौ किलो नाइट्रोजन, साठ किलो फास्फोरस और साठ किलो पोटास प्रति हेक्टेयर की आवश्यकता पड़ती है, ठीक। आगे देखो, हाँ, कहाँ पे डाली जाती है? रिड्यूस जोन में, ठीक। आगे बढ़ जाओ। बायोलॉजिकल, हाँ, नाइट्रोजन की जो राइस की जो नाइट्रोजन यूज इफिशियंसी होती है वो तीस से चालीस परसेंट होती है, यानी जितनी आप डालते हो वो तीस से चालीस परसेंट ये लोग यूज कर पाते हैं, ठीक। बायोलॉजिकल नाइट्रोजन फिक्सेशन की बात करेंगे तो यह भैया जो ये बायो फर्टिलाइजर जो होते हैं जिसे हम लोग एल्गी वगैरह बोलते हैं, उससे पच्चीस से तीस परसेंट तक नाइट्रोजन फिक्स कर लेते हैं, ठीक, एनाबीना नास्टाक वगैरह इन सबसे। राइस में खैरा डिजीज जो है वो जिंक की कमी से लगता है, ठीक। और इसके लिए जो जिंक की सबसे पहले जो इसकी कमी रिपोर्ट की गई थी वो आपके बायल लेने ने पंतनगर यूनिवर्सिटी में जो है वहाँ पे 1966 में इन्होंने रिपोर्ट की थी, ठीक है।
और ये लीफ में दिखाई देता है और हल्की सी ये येलो या थोड़ी वाइटिश येलो कलर की हो जाती हैं, ठीक। इसके लिए आपको क्या करना होगा, पाँच किलो जिंक सल्फेट आप डाल दीजिए, सही हो जाएगा, है ना। इसके अलावा अगर आपको वो, क्या बोलते हैं उसे, फोलियर स्प्रे करना हो तो पॉइंट फाइव परसेंट जो है जिंक का फोलियर स्प्रे आप कर सकते हैं, ठीक। आगे देखो, browning of rice, browning of rice जो है वो आयरन की कमी से होता है, आयरन की अधिकता से होता है, ठीक। आयरन की अधिकता से ब्राउनिंग ऑफ राइस हो जाता है, ये आप लोग याद रखेंगे। और इसके लिए एक वैरायटी है फलगुना, फलगुना जो है वो टॉलरेंट है किसके लिए, आयरन की टॉक्सिसिटी के प्रति, ठीक, ये आप याद रखेंगे। सिलिकॉन राइस, अच्छा राइस के सिलिकॉन का क्या महत्व है, अब देखो इसमें क्या होता है, nutrient rice production silicon different plant और सॉफ्ट, हाँ इसमें जो प्लांट होते हैं वो सॉफ्ट और ड्रॉपी हो जाते हैं, ठीक, थिक क्यूटिकल बन जाती है। और इसके लिए आप क्या करो, basic flag most common basic flag वगैरह डाल दो, बेसिक फ्लैग से कंट्रोल हो जाता है। वीड मैनेजमेंट की बात करेंगे तो इकाइनोक्लोवा क्रसगाली, ठीक है, इकाइनोक्लोवा क्रसगाली जो है इसे वार्न यार्ड ग्रास बोलते हैं, ये काफ़ी मेजर वीड है इसका राइस का। और इसके अलावा इसके हाईब्रिड बेंथीकार्प स्टेम एफ चौंतीस, ठीक, मचेटी, ये सब डाल देते हैं, ठीक। बिहुसनिंग जो है ये टर्म किससे रिलेटेड है, वो राइस से रिलेटेड है, ठीक। आ, ये क्रॉस प्लॉविंग से कुछ संबंधित है, लेकिन आप लोग याद रखेंगे विहुसनिंग संबंध किससे रखता है टर्म, तो राइस से रखता है, ठीक। आगे जाओ, पेडलिंग किससे रिलेटेड है, ये भी राइस से रिलेटेड है, ठीक। इसमें पानी भर दिया जाता है खूब पाँच छः सेंटीमीटर तक, ठीक है, और इससे सॉइल स्ट्रक्चर वगैरह सब नष्ट हो जाता है। अच्छा, पडलिंग के लिए हम लोग मेनली क्यों करते हैं, जो परकोलेशन होता है उसको कम करने के लिए करते हैं, ठीक, जैसे वाटर ज़्यादा लॉस ना हो, वीड के इन्फेक्शन इन्फेस्टेशन को कम करने के लिए और न्यूट्रिएंट की अवेलेबिलिटी को बढ़ाने के लिए करते हैं, ठीक। वाटर की अगर बात करें तो बूटिंग स्टेज और टिलरिंग स्टेज दोनों जो है काफ़ी क्रिटिकल होती हैं राइस के लिए। राइस की एक मेथड होता है लगाने के लिए आपका, वो होता है डेपो मेथड। ये आपका सबसे पहले इंट्रोड्यूस हुआ था कहाँ, फिलीपींस में हुआ था, ठीक। कहाँ हुआ था बेटा, ये फिलीपींस में हुआ था, इसे आप याद रखेंगे। और इसके लिए डेट, सीड रेट वगैरह बता ही चुके हैं, ठीक। डेपो मेथड से कितनी सीड रेट पड़ती है, डेढ़ से तीन किलो पड़ती है, ठीक है, लिखा भी हुआ भी है। और चालीस से पचास मीटर स्क्वायर नर्सरी के एरिया सुटेबल रहता है प्रति हेक्टेयर के लिए, ठीक। हाइब्रिड राइस की बात करेंगे तो ये 1970 से लगभग हाइब्रिड राइस काफ़ी फेमस हुआ है, ठीक है, सबसे पहले निकाला गया था। और चाइना में साइटोप्लाज्मिक मेल स्टेरिलिटी के मेथड से निकाला गया था, ठीक है। आगे हो जाओ, हाँ, आफ्टर चाइना इंडिया है सेकंड कंट्री टू कमर्शलाइज। हाँ, चाइना के बाद इंडिया दूसरी कंट्री बनी, इसमें A P R H one, A P R H two और के आर एच वन, ये सब वैरायटी निकाली गई, ठीक। पी एच बी तेरह इकहत्तर जो है पहली हाइब्रिड वैरायटी है जो कि प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा विकसित की गई, ठीक है। राइस में वो प्रोसेसिंग ऑफ राइस की बात करेंगे तो मिलिंग, पॉलिशिंग, ठीक, पैराबॉइलिंग, ये सब रिलेटेड है राइस से। आ जाओ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे, जैसे कि जो आउस समन है, जो आउस या जिसे आटम सीजन का राइस होता है, उसका जो सोइंग टाइम होता है वो अप्रैल से मई होता है, ठीक। बोरो राइस का नवंबर से दिसंबर होता है। राइस का जो पुष्पक्रम होता है उसे पेनिकल बोलते हैं। राइस जो है शॉर्ट डे प्लांट है, आप याद रखना। कार्डिनल टेम्परेचर राइस के लिए जो होता है, यानी सुटे ऑप्टिमम, सुटे मिनिमम और मैक्सिमम, इसको हम लोग इसको सब मिला के क्या बोलते हैं, कार्डिनल बोलते हैं। और ये तीस से बत्तीस डिग्री सेल्सियस सुटेबल रहता है। हलिंग परसेंटेज राइस में सिक्सटी फाइव या सिक्सटी सिक्स रहता है, ठीक। फ्रूट ऑफ राइस की बात करेंगे तो कैरियोप्सिस होता है।
वाइडली यूज्ड जो नाइट्रोजनस फर्टिलाइजर है वो अमोनियम सल्फेट है, ठीक। ऑप्टिमम पीएच की बात करेंगे तो चार से छः होता है, ठीक। माट टाइप नर्सरी जो है वो पेडी से रिलेटेड है और इसका टेस्ट वेट होता है वो इक्कीस ग्राम होता है, ठीक। ये आपके उसका है बासमती का, वैसे पच्चीस ग्राम होता है। तो इसकी पहली हाइब्रिड वैरायटी है जो प्राइवेट सेक्टर के द्वारा विकसित की गई वो पी एच बी इकहत्तर है। और जो मोस्ट क्रिटिकल स्टेज है वाटर की वह राइस के लिए वो बूटिंग स्टेज है, ठीक। बायो फर्टिलाइजर एजोला यूज करते हैं और सीडलिंग जो है वो रेडी हो, हो जाती है ट्रांसप्लांटिंग के लिए बारह से चौदह दिन में, ठीक। मोस्ट डोमिनेंट वीड स्पीसीज है वो इकानोक्लोबा स्पीसीज है। वाइट टाइप जो राइस वैरायटी है वो आयरन की डिफिशियंसी से होती है और गैस जो निकलती है इससे वो मैथेन निकलती है, ठीक है। अकोची डिजीज जो है वो हाइड्रोजन सल्फाइड से होता है और highest nitrogen loss India loss जो होता है राइस क्रॉप का वो डिनाइट्रिफिकेशन से होता है, ठीक। पेरा उटेरा राइस जो है वो राइस से रिलेटेड है, ठीक। विटामिन बी ट्वेल्व जो है वो इससे पैराबॉलिंग के टाइम नष्ट हो जाती है, चली जाती है, कंजर्व हो जाती है। और जो राइस की सीड रेट है डेपोंग से वो डेढ़ से तीन किलो या तीन से चार किलो लिखी हुई है, वो भी सही है। डेपोंग मेथड के लिए पच्चीस से तीस मीटर स्क्वायर एरिया चाहिए। राइस जो मिरेकल राइस इंडिया का जया बोलते हैं, ठीक है। और जीन रिस्पॉन्सिबल होता है ड्वार्फिंग के लिए वो डीजी बू जीन होता है, ठीक है। स्पेसिंग बीस इंटू दस है ना। खरा डिजीज के लिए जिंक की कमी होती है। रिक्लीमेशन डिजीज जो है कापर की कमी से हो जाता है, ठीक। इतना आप याद रखेंगे। अब है वीट। अब देखो बात है इतना डिटेल में जैसे हमने लाइन टू लाइन पढ़ी है या आप लोग पढ़ सकते हैं, तो इसमें हम क्या कर सोच रहे हैं कि इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आपको बता दें, ठीक। क्योंकि ऐसे आपको क्या है कि लास्ट टाइम आपको जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वही हो जाएगा, है ना। बाकी वीडियो पढ़े हुए हैं आप देख लेना, ठीक। तो ये वीडियो काफ़ी लंबा ना हो, इसके लिए जो है काफ़ी शॉर्ट में बताएंगे। जैसे कि वीट है, वीट का साइंटिफिक नेम क्या होता है? टिटिकम एस्टिवम होता है। वीट की फैमिली क्या होती है? ग्रेमिनी होती है। वीट का उत्पत्ति स्थान क्या होता है? साउथ ईस्ट एशिया होता है। और वीट में जो है जो क्रोमोसोम्स होते हैं वो टू एन बराबर बयालीस होते हैं, ठीक। इसमें बेसिक क्रोमोसोम कितने होते हैं? सात होते हैं, ठीक है। अब देखो वीट को हम लोग किंग ऑफ सीरियल बोलते हैं, क्वीन ऑफ सीरियल किसे बोलते हैं? मक्का को बोलते हैं, ठीक। सीरियल एक रोमन भाषा का वर्ड है, ये आप याद रखना। वीट के अंदर जो प्रोटीन पाई जाती है वो ग्लूटीन पाई जाती है। कौन सी प्रोटीन होती है? ग्लूटीन होती है, जिससे कि रोटी फूलती है। अच्छा, अब देखो वीट का जो इन्फ्लोरेसेंस होता है वो स्पाइक या इसे हम लोग कैराप्सिस बोलते हैं, ठीक। सीड को कैराप्सिस बोलते हैं, इन्फ्लोरेसेंस को स्पाइक ऑफ स्पाइकलेट बोलते हैं, स्पाइक बोलते हैं। टेस्ट वेट कितना होता है? चालीस ग्राम होता है। इसके अंदर एक वीड पाया जाता है जिसे बोलते हैं फेलरस माइनर, उसका टेस्ट वेट कितना होता है? दो ग्राम होता है, ठीक। जो इसका छोटा बोनापन होता है उसके लिए रिस्पॉन्सिबल जीन कौन सा है? नॉरिन टेन है, ठीक। ये जापानीज वैरायटी है जिन्होंने डॉक्टर बोरला ने इसको आइसोलेट किया था उन्नीस सौ साठ में मैक्सिको में। अच्छा, उन्नीस सौ तिरसठ में जो जो वैरायटी आई थी, ठीक, उनमें लर्मा रोजो, सुनरा तिरसठ, फुनरा चौंसठ, मायो चौंसठ थी, ठीक है। ये मिनिस्टर ऑफ एग्रीकल्चर जो है श्री सुब्रमण्यम थे, उन्होंने रिलीज करके निकलवाई थी और ये ग्रीन रिवोल्यूशन में काफ़ी इन्होंने हेल्प करती, ठीक है। एरिया प्रोडक्शन की बात करेंगे तो एरिया उत्तर प्रदेश में, प्रोडक्शन उत्तर प्रदेश में, प्रोडक्टिविटी पंजाब में। ये गलत हो सकता है डाटा, नया डाटा चेक करना। एरिया जो है उत्तर प्रदेश में हो सकता है लेकिन प्रोडक्शन मध्य प्रदेश में है, ठीक है। प्रोडक्टिविटी पंजाब में हो सकती है। आगे आ जाओ, हाँ ये इसका अगर क्लासिफिकेशन करेंगे तो ये दो तरीके का होता है, एक कॉमन ब्रीड, एक जो है मैक्रोनी ब्रीड। कॉमन जो है वो हेक्साप्लॉइड है, ये टू बराबर बयालीस होते हैं, ठीक। मैक्रोनी जो वाला होता है वो ट्रिटिकम ड्यूरम होता है, ये टेट्राप्लॉइड होता है, ठीक। यानी मोनोप्लॉइड इसे चौदह, टेट्राप्लॉइड अट्ठाईस और हेक्साप्लॉइड बयालीस, ठीक है, याद रखना। सबसे अधिक एरिया में ट्रिटिकम एस्टिवम ही होता है, सतासी परसेंट तक, एट्टी सेवन परसेंट तक। जो ड्यूरम है वो ट्वेल्व परसेंट तक होता है, ये सूजी और सिमैया बनाने के लिए काम आता है। और जो इमर वीट है ट्रिटिकम डाइकोकम, ये ये एक परसेंट होता है, ठीक है। आंध्र प्रदेश कर्नाटका में काफ़ी ज़्यादा होता है। इंडियन ड्वार्फ वैरायटी की बात करेंगे, जो ट्रिटिकम स्पेरोकोकम है, ये हड़प्पा की खुदाई में प्राप्त हुआ, काफ़ी पुराना गेहूँ है। उत्पत्ति स्थान साउथ वेस्ट एशिया, ठीक, साउथ वेस्ट एशिया है, याद रखना। इरिगेशन जो स्टेज है राइस में सी आर आई, वो आर बी एल भारद्वाज ने खर्च खोजी थी, ठीक है, एक तरीके से रिपोर्ट की थी, खोजी क्या थी। अच्छा, सी आर आई इक्कीस दिन में आती है। Tillering, jointing, flowering, milking, doffing, ये छः स्टेज है। कैसे याद रखोगे? हमने क्या कहा कि तुम्हारा कोई दोस्त था, वो दोस्त दही लेके आया और तुमने दही को फैला दिया, तुमने कहा अरे सिर्री, अरे सिर्री, फैला दिया, लगा दी लात, फैला दिया मेरा दही, तो सिर्री से क्या हो गया सी आर आई, ठीक, लगा दी क्या होगा लेट ज्वाइंटिंग, ठीक, सी आर आई ला late jointing, sorry late tillering, लात है ना, लात से टिलरिंग हो जाएगा, सी आर आई टिलरिंग और लात लगा दी, लगा से लेट ज्वाइंटिंग, फैला दिया फ्लावरिंग, मेरा से मिल्किंग और दही से दही, ठीक है, ये अच्छे हो गई, याद रखो। जब जब दो हो तब उसके लिए अलग है। देखो हाँ, अगर दो ही इरिगेशन हो तो सी आर आई और लेट ज्वाइंटिंग, इन दो स्टेज पे करेंगे, ठीक। क्लाइमेट की बात करें तो सी थ्री प्लांट होता है, ठीक, लॉन्ग डे प्लांट होता है। देखो राइस जितने रबी के हैं वो सब लॉन्ग डे हैं, क्योंकि वीट जो है वो रबी का होता है, लॉन्ग डे होता है। और कूल मॉइस्ट वेदर इसके लिए चाहिए, ठीक। वार्म वेदर जो है ग्रेन फॉर्मेशन के टाइम वार्म वेदर चाहिए, वेजिटेटिव ग्रोथ के लिए कूल एंड मॉइस्ट वेदर चाहिए। बूटिंग स्टेज बात करेंगे, ये रिप्रोडक्टिव स्टेज होती है, ठीक। वीट में ट्रिटिकम एस्टिवम जो है वैरायटी नोरिन टेन जो है वो काफ़ी अच्छी वैरायटी मानी जाती है। इस जो इसमें बौनापन होता है वो एस एच वन और एस एच टू के कारण होता है, ठीक। सिंगल जीन ड्वार्फ वैरायटी की बात करेंगे तो लर्मा रोजो चौंसठ, सुजाता, सोनालिका, ठीक, ये सभी जो सिंगल जीन वैरायटी है ये इंपॉर्टेंट है। लर्मा रोजो चौंसठ, ठीक, सुजाता, सोनालिका, ठीक। और जो सोनालिका है ये आपके सिलेक्शन से बनाई गई किससे, एच डी पंद्रह सौ तिरपन और आर आर ट्वेंटी वन से, ठीक है। आगे आ जाओ, डबल जीन में कल्याण सोना, ठीक, कल्याण सोना में आ, ये डेवलप की गई किससे, कल्याण दो सौ सत्ताईस और सोनरा और आपके सोना दो सौ सत्ताईस से। तो कल्याण सोना, सोनरा चौंसठ, छोटी लर्मा, ठीक, और एच डी दो हज़ार नौ, एच डी दो हज़ार नौ को अर्जुन भी बोलते हैं। इसके अलावा एच डी तेईस उनतीस, ठीक, इसके अलावा जनक, ठीक, जनक, कल्याण सोना, छोटी लर्मा, सोनरा चौंसठ, अर्जुन, ये सभी डबल जीन में। ट्रिपल जीन में हीरा मोती लाल बहादुर, ये तो आप याद रखेंगे, लाल बादशाह लिखा है, ठीक। म्यूटेंट वैरायटी की बात करेंगे ये आपकी I R I New Delhi से निकाली गई है। इसमें सरबती सुनरा, ठीक, ये सुनरा चौंसठ से म्यूटेंट करके निकाली गई है। पूसा लर्मा, पूसा लर्मा जो है वो लर्मा रोजो चौंसठ से निकाली गई है, ठीक। अन्य वैरायटी की बात करें तो ये लॉक वन ये सुटेबल है काय के लेट सोइंग के लिए। टाल वैरायटी जो है जिसकी सबसे अच्छी रोटी बनती है वो सी तीन सौ छः है, ठीक। कै पैंसठ करीब जाती हैं। सुजाता ये ड्राईलैंड एग्रीकल्चर के लिए काफ़ी अच्छी है, ठीक। चपाती बनाने के लिए एक और वैरायटी बहुत अच्छी है वो डब्ल्यू एच एक सौ सैंतालीस है, ठीक, डब्ल्यू एच एक सौ सैंतालीस। पी बी डब्ल्यू पाँच सौ दो जो है वो गुड यील्डर वैरायटी है, ठीक, कूल, कूल क्लाइमेट में अच्छे से हो जाती है। आप ये सभी आप लोग पढ़ लेना। हाँ, राज इकतालीस बीस जो है रेसिस्टेंट है किसके लिए, U G nine nine race, मतलब ये रस्ट के प्रति रेसिस्टेंट होती है, ठीक। सीड रेट की बात करेंगे तो नॉर्मल सोइंग सौ किलो, लेट में एक सौ पच्चीस किलो, डिबलिंग से पच्चीस से तीस किलो, ठीक, डिबलर से, आ, और जो सीड ड्रिल होता है अस्सी सौ किलो होती है उसमें पड़ती है, ठीक। सोइंग में नवंबर दिसंबर लो, और बहुत अच्छी सोइंग जो है वो नवंबर का पहला पखवाड़ा यानी एक से पंद्रह नवंबर तक अच्छे से बो दो। सोइंग मेथड की बात करेंगे तो drilling, broadcasting, dibbling, behind the plough, ये चार मेथड अच्छे होते हैं, ठीक है, याद रखेंगे आप लोग। हाँ, बिहाइंड द प्लाउ में कैरा मेथड और पोरा मेथड आता है, ठीक। जब हैंड से डालते हैं कैरा मेथड, ठीक, और जो फनल से डालते हैं तो पोरा मेथड। एक इसका मेथड होता है F I R B, furrow irrigated raised bed system, ठीक है। ये एफ I R B किससे रिलेटेड है, राइस से रिलेटेड, सॉरी वीट से रिलेटेड है, ठीक। स्पेसिंग बात करेंगे तो twenty two point five centimetre, ठीक, इंटू टेन सेंटीमीटर होता है ये इरिगेटेड कंडीशन में, और पच्चीस से तीस इंटू पाँच से छः सेंटीमीटर ये रेनफेड के लिए। डेप्थ ऑफ सोइंग की बात करेंगे तो टाल वैरायटी आठ से नौ सेंटीमीटर, जो ट्रिपल डॉर्फ वैरायटी होती है वो तीन से चार सेंटीमीटर, एवरेज पाँच सेंटीमीटर तक, ठीक है। फर्टिलाइजर एक सौ बीस किलो नाइट्रोजन, साठ किलो फास्फोरस, चालीस किलो पोटास, ठीक, हाफ डोज जो है नाइट्रोजन की और फुल फुल डोज उन दोनों की डाल देते हैं स्टार्टिंग में। वीड में फेलरस माइनर लगता है, ठीक, ये फेलरस माइनर जो है गेहूं का मामा बोलते हैं, गेहूं सा बोलते हैं, ठीक है, गुल्ली डंडा बोलते हैं। इसके कंट्रोल के लिए क्या डालो, आइसोप्रोटीन डाल दो, सल्फोसल्फ्यूरान डाल दो, मेट सल्फ्यूरान डाल दो, सबसे कंट्रोल हो जाता है, ठीक। स्टार्टिंग में जो है लगभग चालीस दिन तक एक चीज़ नीचे वाली जड़ होती है हल्की सी गुलाबी गुलाबी होती है, ठीक है, जड़ के पास हल्का सा जो तना होता है गुलाबी होता है। अच्छा, सल्फोसल्फ्यूरान के बाद जो रेसिस्टेंसी किसने डेवलप, किसने रिपोर्ट की थी, डॉक्टर आर के मलिक ने डेवलप की थी, मतलब रिपोर्ट की थी। डाइकोट वीट की बात करेंगे तो चिनोपोडियम एल्बम, ठीक, और मेलिलोटस एल्वा, ये डाइकोट वीट होते हैं, आप लोग याद रखेंगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की बात करें तो यहीं पे आ जाओ, सब इसका एक सार होता है। बोटेनिकल नेम क्या है बता चुके हैं, उत्पत्ति स्थान बता चुके हैं, south west Asia. Flowering portion जो है इसे हम लोग स्पाइक बोलते हैं। मैक्रोनी वीट को टेटिकम ड्यूरम बोलते हैं, इमर वीट को टेटिकम डाइकोकम बोलते हैं। ये लेट सोइंग के लिए जो वैरायटी है वो लोक वन, राज सैंतीस पैंसठ, सोनालिका। स्पेसिंग की बात करेंगे तो twenty two point five centimetre होता है, और जो मोस्ट क्रिटिकल स्टेज है वो सी आर आई स्टेज है, ठीक है। छोटेपन के यानी बौनेपन के लिए जो रिस्पॉन्सिबल जीन है वो नोरिन टेन है, ठीक। इंपॉर्टेंट मिमिक्री वीट जो है यानी मजाक करने वाला वो फेलरस माइनर है। टेस्ट वेट चालीस ग्राम होता है। ट्रिपल जीन वैरायटी हीरा मोती लाल बहादुर अर्जुन भी होती है। सेंट्रल जिग जैग एक्सिस पाया जाता है इसमें, इसे रैचिस बोलते हैं। फ्रूट क्या होता है, कैरियाप्सिस होता है। फर्स्ट मेन मेड सीरियल जो है ट्रिटिकेल है, रिम्पू ने खोज की थी अठारह सौ नब्बे में, गेहूं और राई का क्रॉस होता है, ठीक। डी टी छियालीस जो है वो ट्रिटिकेल का ट्रिटिकल की वैरायटी है। टेम्परेट जर्मिनेशन के लिए टेम्परेचर कितना चाहिए? बीस से पच्चीस डिग्री सेल्सियस चाहिए। प्रोटीन है अठारह से आठ से ग्यारह होती है। वर्ल्ड स्टेबल फ़ूड कौन सा है? वीट। इंडिया का कौन सा है? राइस। वर्ल्ड का क्या है? Wheat. Most of the present days rain, हाँ आर एच वन और आर एच टू ये दो फैक्टर होते हैं। तो wheat protein which essential for good bread quality. अच्छा, चपाती मेकिंग के लिए अच्छी होती है। सेफ स्टोरेज के लिए दस से बारह डिग्री सेल्सियस, दस से बारह डिग्री, दस से बारह परसेंटेज मॉइस्चर होना चाहिए, ठीक है। कुछ भी निकल जा रहा है। अब देखो मॉइस्चर कंटेंट जो हार्वेस्टिंग टाइम पच्चीस से तीस परसेंट होना चाहिए, ठीक। ट्रिपल जीन वैरायटी जो है उन्नीस सौ सत्तर से काफ़ी अच्छे से रिलीज होने लगी, ठीक। और एक्सपोर्ट क्वालिटी ये प्रभावित होती है किससे? करनाई वंटर से। करनाल वंटर लग जाता है तो उससे प्रभावित होती है। डिजीज़ की बात करें इसमें तीन तीन डिजीज लगते हैं मेनली। रस्ट जो लगते हैं, ब्राउन रस्ट, येलो रस्ट और ब्लैक रस्ट। ब्लैक रस्ट को क्या बोलते हैं? पक्सीनिया ग्रेविनस आपके ट्रिटिसाई। येलो रस्ट को क्या बोलते हैं? पक्सीनिया स्टिफॉर्मिस। और ब्राउन रस्ट को बोलते हैं पक्सीनिया रिकॉन्डिटा, ठीक। इसके अलावा करनाल बंट लगता है जिसे नियोसिया इंडिका बोलते हैं। स्मट लगता है आफ्ट्रोलिगोन्यूरा ट्रिटिसाई बोलते हैं, ठीक। फ्लैग स्मट लगता है इसे यूरोक्राइस्ट ट्रिटिसाई बोलते हैं, ठीक। ऐसे अजीब अजीब से नाम है, आप लोग एक बार देख जरूर लेना। अच्छा, पेस्ट की बात करें तो ओडिंटोडर्मस ओबिसस यानी कि दीमक लगता है। इसके अलावा उसे बोलते हैं गुजिया बीवल, जिसे बोलते हैं टेनीमाकस इंडिकस, ठीक। ये भी याद रखना, टेनीमाकस इंडिकस होता है, गुजिया बीवल लगता है और ये सब लगते हैं। अच्छा, ड्वार्फिंग जीन में आ जाओ तो साइकोसिल, ड्वार्फिंग एजेंट जो होता है वो साइकोसिल होता है वीट क्रॉप में। ऑब्जेक्शनल वीड कौन सा है? कानबुलबुलस आर्वेंसिस होता है। ऑब्जेक्शनल वीड का मतलब होता है ऐसे वीड जो आसानी से अलग नहीं किया जा सकते, उन्हें हम लोग ऑब्जेक्शनल वीड बोलते हैं, ठीक। ये कौन सा है? कानबुलबुलस आर्वेंसिस होता है, ठीक। इसे हिरनखुरी बोलते हैं। अच्छा, प्राइमरी रूट जो है उस इसे हम लोग सेमिनल रूट बोलते हैं, सपोर्ट के लिए लगाई जाती हैं, ठीक। आगे आ जाओ, एब्सोल्यूट वीड कौन सा है? चेनोपोडियम एल्बम होता है, ठीक है। रिकमेंडेड जो रेशियो है वीट और राई का या वीट और मस्टर्ड का, वो नाइन रेशियो वन होता है, ठीक। बायो फर्टिलाइजर के रूप में एजोटोबैक्टर यूज़ करते हैं, ये आप लोग याद पता भी होगा। अच्छा, आ जाओ बारले में, ठीक, यहाँ तक हो गया। अब बारले में आ जाओ, ये इधर इसको सबको स्टार्ट करते रहेंगे, टेंशन ना लीजिए, है ना। हालांकि जो इंपॉर्टेंट चीज़ हमने बता ही दी है। आगे बारले, बारले जो है साइंटिफिक नेम क्या होता है? हार्डियम बल्गेरस होता है, ठीक। बाड़ी बारले की फैमिली क्या होती है? ग्रेमिनी होती है। और बारले के अंदर क्रोमोसोम्स होते हैं टू बराबर चौदह, ठीक। कितने होते हैं? चौदह होते हैं। अच्छा, ये देखो एक चीज रुको मिनट, हाँ देखो अगर बात करें जितने भी सीरियल्स हैं सब में जो है बारले जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा ड्रॉट को रेसिस्टेंट होती है, ठीक है, अन्य सीरियल्स की अगर तुलना में बताएं तो, ठीक। अच्छा, मतलब रेसिस्टेंट क्या किसके सैलाइन के प्रति, यानी सैलाइन के, के प्रति टॉलरेंट की बात करेंगे तो ये बार्ले ज़्यादा टॉलरेंट होता है, ठीक है। अब देखो इसके अंदर प्रोटीन कितनी होती है? इलेवन पॉइंट फाइव परसेंट तक होती है। तीन तरीके की डिवाइड की जाती है, सिक्स रो बार्ले, ठीक, टू रो बार्ले और आपका एट सिक्स और टू रो रो मिला के बोली जाती है। सिक्स रो बार्ले को हार्डियम बल्गेरस बोलते हैं, ठीक। इसमें थ्री स्पाइकलेट होते हैं और सभी फर्टाइल होते हैं। अच्छा, राउंडेड इसके सीडेड होते हैं। इरेगुलर की बात करेंगे, ठीक, इसमें जो लीमा होता है वो बियर को, जो ओन्स को, यार कुछ आपके काम का नहीं फिलहाल ये, ठीक है, लीमा ओन्स को नहीं धारण करता है। डिस्ट्री आपका हार्डियम जो डिस्टिचोन बोलता है ये टोरो वाले होती है। इसमें सिर्फ वो सिर्फ आपके लिए इंपॉर्टेंट वैरायटी ही है, वही देख लो, नीचे लिखी होंगी, हाँ ये लिखी देखो, Ratna, Jyoti, R S six, Rajkiran, ये सभी इसकी वैरायटी हैं। इसमें देखो आज़ाद, अंबर, कैलाश, ठीक, ये तीन वैरायटी बहुत इंपॉर्टेंट है, शायद इसमें लिखी नहीं है शायद, हाँ इसमें लिखी नहीं है, बता दें तुमको, आज़ाद, अंबर, कैलाश, ठीक। इसके अलावा डोलमा जो है वो हस्क लेक्स वैरायटी है, डोलमा। रंजीत, रत्ना, ज्योति, ये भी इसकी वैरायटी है, राजकिरण भी बारले की वैरायटी है। आ जाओ आगे इंपॉर्टेंट क्रॉप पे, मेज पे, ठीक। मेज का साइंटिफिक नेम क्या होता है? जिया मेज होता है। मेज की फैमिली ग्रेमिनी, और मेज के अंदर गुणसूत्र कितने होते हैं? बीस होते हैं। उत्पत्ति स्थान का सेंट्रल अमेरिका होता है, ठीक, कहाँ होता है? सेंट्रल अमेरिका होता है। मेज जो है नॉन टिलर प्लांट होता है, ज़्यादा टिलर्स में नहीं निकलते हैं। अच्छा, मेज का जो पीला रंग होता है वो क्रिप्टोजेंथिन के कारण होता है। किसके कारण होता है? क्रिप्टोजेंथिन के कारण होता है, ठीक, याद रखना। मेज की प्रोटीन को जीन प्रोटीन बोलते हैं, ठीक। इसके अंदर जो आ, कमी जो पाई जाती है ट्रिप्टोफिन और लाइसिन की पाई जाती है, नहीं, and deficient in tryptophan lysine, हाँ यही मतलब है इसका। अच्छा, मेज जो है वाटर लॉगिंग के प्रति काफ़ी सेंसिटिव होता है। जर्मिनेशन के लिए इसमें जमाव के लिए तापमान 18.3 मतलब अठारह दशमलव तीन डिग्री सेल्सियस के लिए टेम्परेचर सुटेबल होता है। अच्छा, सेमिनल रूट पाई जाती हैं जो कि सपोर्ट करती हैं। और आगे देखो, मेज के लिए ऑप्टिमम टेम्परेचर इक्कीस डिग्री सेल्सियस के आसपास ऑप्टिमम टेम्परेचर चाहिए होता है, ठीक है। वैसे अठारह में लिखा हुआ है साथ, थोड़ा सा गलत लिखा है, मतलब हाँ जर्मिनेशन लिखा है, ठीक है, जर्मिनेशन अठारह दशमलव तीन और ऑप्टिमम टेम्परेचर इक्कीस डिग्री सेल्सियस, ठीक है। अच्छा, मेज के अंदर प्रोटीन कितनी होती है? दस परसेंट होती है, ऑयल चार परसेंट होता है, कार्बोहाइड्रेट सत्तर परसेंट तक होता है, ठीक है। अब देखो वाटर रिक्वायरमेंट पाँच सौ से आठ सौ मिलीमीटर तक होती है, ठीक है, पाँच सौ से आठ सौ मिलीमीटर तक। अगर डिवाइड करेंगे मेज को, ठीक, तो ये dent corn, flint corn, sweet corn, ठीक, और flower corn, pop corn, waxy corn, pod corn, इन सब में डिवाइड होता है। जैसे कि देखो आ, इसका जो डेंट कॉर्न है वो जिया मेज इंडेंटाटा होता है, फ्लिंट कॉर्न जिया मेज इंडुराटा होता है, स्वीट कॉर्न जिया मेज सेकेराटा होता है, ठीक, जिया मेज सेकेराटा है, जिया मेज इंडुराटा है, जिया मेज आपका इंडेंटाटा है, indentata dent, indent dent, flint corn indurata, sweet corn saccharata, flower corn amylovora, ठीक, पॉप कॉर्न इविट्रा, वैक्सी कॉर्न सेरेटिना, ठीक, पॉड कॉर्न जूनिकाटा, ठीक। हम क्या करेंगे, वीडियो भी इसमें एक और मर्ज कर देंगे, वो इसी का यही सब का होगा, आप लोग उसको चाहे स्किप कर लेना चाहे इसको देख लेना, वो क्विज टाइप का होगा। अच्छा, पहली उसकी वैरायटी है। अच्छा, यूएसए में कौन सा होता है? डेंट कॉर्न होता है, ठीक। इंडिया में कौन सा है? फ्लिंट कॉर्न होता है, याद रखना। अब देखो double crop technique D F Jones ने रिपोर्ट की थी, ठीक, याद रखना। और हाइब्रिड जो है मेज का वो ई एम ईस्ट और जी एस सुल ने डेवलप किया था, ठीक। अच्छा, माही कंचन, माही धवन, ये वैरायटियाँ जो हैं ये काफ़ी फेमस है इसकी डॉर्फ वैरायटियाँ। इसके अलावा गंगा एक, गंगा एक सौ एक, ये पहली फर्स्ट टाइम जो है इंडिया में डबल क्रॉप टेक्निक से निकाली गई थी वैरायटी, ठीक है। ये सब आगे लिखा हुआ है, आगे आ जाओ।
जो इसकी हाई वो टॉप क्लास वैरायटी है वो गंगा दो और हाई स्टार्च है, गंगा दो और हाई स्टार्च है, टॉप क्लास वैरायटी होती है मेज की, ठीक। कंपोजिट जो अर्ली ड्यूरेशन की वैरायटी है वो प्रताप, अगेती छिहत्तर और कंचन है, ठीक। और सिंथेटिक वैरायटी जो है आपकी अंबर है। अच्छा, जो क्वालिटी प्रोटीन वाली वैरायटी होती है वो प्रोटीना होती है, ओपेक टू होती है, शक्तिमान, शक्तिमान टू, ठीक है, सब अच्छी वैरायटियाँ होती हैं। सीड रेट की बात करेंगे तो पंद्रह से बीस किलो सीड रेट इसकी आवश्यक होती है। कितनी होती है? पंद्रह से बीस किलो। अच्छा, पच्चीस किलो हाइब्रिड के लिए और चालीस से पचास किलो फॉडर पर्पज के लिए। क्रिटिकल स्टेज ऑफ वाटर की बताएंगे तो मॉइस्चर इन सब के लिए सिल्किंग और आपकी टेसलिंग और सिल्किंग स्टेज होती है, ठीक। अच्छा, मेल पार्ट को क्या बोलते हैं? टेसल बोलते हैं। फीमेल पार्ट को सिल्क बोलते हैं। मेल पार्ट को हटाना डी टेसलिंग, फीमेल पार्ट को हटाना डी सिल्किंग, ठीक है। सुटेबल टेम्परेचर बत्तीस डिग्री सेल्सियस, ठीक। अच्छा, कॉमनली हर्बिसाइड जो यूज होता है वो सिमाजिन होता है, ठीक, इसका एट्राजिन भी यूज करते हैं। हाइब्रिड वैरायटी जो मेज की है संगम है, गंगा सफ़ेद है। डबल क्रॉस वैरायटी जो है वो आपकी डी एफ जॉन्स ने डेवलप की थी। मेज प्लांट सबसे पहले अपेयर करता है टेसल, ठीक, मेल फ्लावर को। अच्छा, वाटर रिक्वायरमेंट मेज की पाँच सौ से आठ सौ मिलीमीटर, प्रोटीन कंटेंट दस परसेंट। रबी मेज जो है मुख्यतः कहाँ उगाया जाता है? बिहार में उगाया जाता है, ठीक। वाइट बर्ड जिंक की कमी से हो जाता है, मेज में है। आजा बाजरा में, बाजरा का साइंटिफिक नेम पेनिसेटम टाइफोड्रस होता है, ठीक। और जो इसकी फैमिली होती है वो आपकी लेग्यूमिनस, ओ सॉरी ग्रेमिनी होती है, ठीक है। अगर इसमें देख तो इसके अंदर टू पॉइंट सेवन परसेंट यानी मिनरल जो होता है वो टू पॉइंट सेवन होता है। अब देखो, अब थोड़ा शॉर्ट में देखेंगे, साइंटिफिक ने बताई दिया, फैमिली बताई दी और आपका क्रोमोसोम बताए नहीं बताया, टू हंड्रेड फोर्टीन होते हैं, चौदह होते हैं, ठीक है। जर्मिनेशन इसके अंदर हाइपोजिल होता है। पर मिनट जो है वह वार्म वेदर में अच्छे से अच्छे से उगाई जा सकती है, ठीक है। और इसके अंदर जो है प्रॉप रूट पाई जाती है, राजस्थान में सबसे अधिक होता है। इसके अलावा ये हाईली ड्रॉट टॉलरेंट क्रॉप है, ठीक, हाईएस्ट ड्रॉट टॉलरेंट क्रॉप है, हाईएस्ट, हाईली नहीं, हाईएस्ट सबसे अधिक है, ठीक। वैरायटी में पूसा मोती इसकी काफ़ी फेमस वैरायटी है, ठीक। अब देखो पर मिनट जो है वो आपके इसके टेम्परेचर सुटेबल होता है वो अट्ठाईस से बत्तीस डिग्री सेल्सियस वेजिटेटिव ग्रोथ के लिए सुटेबल होता है। इसके अंदर मॉइस्चर 12.4 परसेंट होता है, प्रोटीन 11.6 परसेंट होती है, फैट जो है 5 परसेंट होता है, मिनरल 2.7 होता है और कार्बोहाइड्रेट 67 परसेंट तक होता है, ठीक। तो इसकी पहली हाइब्रिड वैरायटी एच बी वन है, 1965 में लुधियाना में निकाली गई थी, टिफ ट्वेंटी थ्री ए और बिल थ्री बी का क्रॉस है। अच्छा, समझ गया। सॉइल की बात करेंगे तो इसके लिए वेल ड्रेन्ड सॉइल अच्छी चाहिए, ठीक, सैंडी लोम सॉइल चाहिए, है ना। वाटर लॉगिंग के प्रति सेंसिटिव होती है और पर मिनट जो है वो सेंसिटिव एफिडिक सॉइल के प्रति क्या कैसा होता है, सेंसिटिव होता है, ठीक। सीड रेट में आ जाओ, चार से पाँच किलो सीड रेट कॉमन है इसके लिए। फॉडर पर्पज के लिए दस से बारह किलो सीड रेट, गहराई दो से तीन सेंटीमीटर, स्पेसिंग पैंतालीस इंटू बारह से पंद्रह सेंटीमीटर। प्लांट की पॉपुलेशन की बात करेंगे तो एक लाख छाछठ हज़ार इसके अंदर प्लांट काफ़ी अच्छे होते हैं, मतलब चाहिए होते हैं, ठीक। सोइंग टाइम जून जुलाई इसका होता है। आगे बढ़ जाओ, इसमें अगर डिजीज नहीं लिखे हैं बता दे तुमको। देखो डिजीज में डाउनी मिल्ड्यू लगता है, स्मट लगता है, रस्ट लगता है, अर्गट लगता है। अर्गट को सुगरी डिजीज बोलते हैं। डाउनी मिल्ड्यू को स्क्लेरोस्पोरा ग्रेमिनिकोला, ठीक। स्मट में टोलिस्पोरियम पेनिसुलेरिया, रस्ट होता है पक्सीनिया, पक्सीनिया पेनिसिटी, और अर्गट जो होता है क्लेविस्पस फ्यूजीफॉर्म होता है, ठीक। एफ वाई एम के दस से पंद्रह टन पड़ती है, सौ किलो नाइट्रोजन, पचास किलो फास्फोरस, चालीस किलो पोटाश, ठीक। मॉइस्चर हार्वेस्टिंग टाइम बीस परसेंट चाहिए, ठीक है। यील्ड की बात करें तो रेन फेड में बारह से सोलह कुंटल, इरिगेटेड में पच्चीस, पच्चीस से पैंतीस कुंटल, फॉडर में तीन सौ से चार सौ कुंटल, ठीक। आगे बढ़ जाओ, आगे आपका कौन सी है, ये आपकी आ, ज, जी अच्छा सोरगम है, <laughs> अलग अजीब लिखा है, हाँ सोरगम। सोरगम फाइटिंग में क्या होता है, सोरगम वाइट कलर होता है, ठीक। सोरगम की फैमिली क्या होती है, ग्रेमिनी होती है। अच्छा, सोरगम का उत्पत्ति स्थान क्या होता है, अफ्रीका लिखा है, हाँ अफ्रीका होता है, वैसे इंडिया हम पढ़े हैं, ठीक। आगे आ जाओ, सेंट्रल अफ्रीका होता है, हाँ। अब देखो सोरगम के अंदर क्रोमोसोम कितने होते हैं, ट्वेंटी होते हैं, यानी बीस क्रोमोसोम्स होते हैं। तो इसकी पहली हाइब्रिड वैरायटी थी वो सी एस एच वन थी, कितनी थी, सी एस एच वन। इसके अंदर आपकी सीड रेट की बात करेंगे तो दस से बारह किलो होती है, ठीक। फॉडर पर्पज के लिए चालीस से पचास किलो होती है। इसके अंदर एक जो एक टॉक्सिक एंजाइम टॉक्सिटी पाई जाती है, किस कारण, एच सी एन के कारण, ठीक, जैसे हाइड्रोसाइनाइट बोलते हैं, और इसको हम लोग धुरिन भी बोलते हैं, ठीक है। ये सबसे अधिक जो है नी स्टेज, जब आपका नी स्टेज यानी घुटने के ऊपर तक का हो जाता है, उस टाइम जो हाइड्रोसाइनिक एसिड काफ़ी पाया जाता है। अच्छा आगे देखो, जो बेस्ट हाई यील्डिंग वैरायटी है वो रबी, अगर रबी ज्वार की बताएँ तो एम थर्टी फाइव है। कौन सी है, एम थर्टी फाइव है, हाई यील्डिंग वैरायटी है एम थर्टी फाइव। अच्छा आगे देखो, आगे अगर देखेंगे इसको, ये वो वीडियो हमने रोक दिया था, हमें पता भी नहीं कहाँ से हमने रोका था, ठीक, पीछे डिस्टर्बेंस हो रहा था। तो एक बार क्या करते हैं इसको पूरा देख लें, है ना, सोरगम को पूरा देख लेते हैं, जैसे कि अब पता नहीं कहाँ से छोड़ा होगा, ठीक, पाँच मिनट का डिस्टर्बेंस हो गया था बीच में। हाँ देखो, सोरगम साइंटिफिक नेम क्या होता है, सोरगम सोरगम वाइकलर होता है। फैमिली क्या होती है, ग्रेमिनी होती है। क्रोमोसोम्स कितने होते हैं, ट्वेंटी होते हैं, ठीक। उत्पत्ति स्थान क्या है, सेंट्रल अफ्रीका है या ईस्ट सेंट्रल अफ्रीका बोल देते हैं इसे, ये कैमल क्रॉप बोलते हैं, ठीक। इसके अंदर जो एंजाइम, वो जो आपका टॉक्सिटी पाई जाती है एस सी एन होती है, ठीक, जिसे हाइड्रोसाइनिक एसिड बोलते हैं, इसे धुरिन भी बोलते हैं, ठीक। <clears throat> अच्छा, जो बेस्ट हाई यील्डिंग वैरायटी है वो रबी में वो एम थर्टी फाइव है। कौन सी है, एम थर्टी फाइव है। अच्छा, जो इसके अंदर एक मेल स्टेरिलिटी का रिस्पॉन्सिबल होती है वो काफ़ी साठ के कारण होती है, ठीक। जो पहली हाई, हाई जो पहली फर्स्ट हाइब्रिड वैरायटी है नाइनटीन सिक्सटी फोर में निकाली गई थी वो सी एस एच वन है। सोरगम एक सी फोर प्लांट होता है, ऑफ एंड क्रॉस पॉलिनेटेड क्रॉप होती है। कैसी होती है, ऑफ एंड क्रॉस। और इसके जो इसके अंदर जमाव होता है, जर्मिनेशन होता है, वो हाइपोजियल होता है, ठीक। अच्छा, अब देखो सोरगम जो है वो वार्म क्लाइमेट की होती है, ठीक। टोटल वाटर रिक्वायरमेंट कितना होता है, तीन सौ पचास मिलीमीटर होता है। मिनिमम टेम्परेचर आठ से दस, ऑप्टिमम टेम्परेचर बत्तीस से पैंतीस और मैक्सिमम टेम्परेचर छत्तीस से अड़तीस। मिनिमम आठ से दस, मैक्सिमम छत्तीस से अड़तीस, ऑप्टिमम बत्तीस से पैंतीस। सॉइल क्ले लोम सॉइल अच्छी रहती है इसके लिए। पीएच रेंज सिक्स सिक्स से एट पॉइंट फाइव, छः से एट पॉइंट आठ दशमलव पाँच तक, ठीक। ब्लैक कॉटन सॉइल भी इसके लिए अच्छी रहती है। आगे देखो, इसके अंदर धुरिन जो है वो पॉइंट फाइव ग्राम तक मतलब लगभग पाया जाता है। अच्छा हाँ ब्लैक कॉटन अच्छी रहती है। सीड रेट में बारह से पंद्रह किलो, ठीक फॉडर पर्पज के लिए चालीस से पैंतालीस, ओ सॉरी पैंतीस से चालीस या तीस से पैंतीस भी अच्छी रहती है। डेप्थ तीन से चार किलो, तीन से चार सेंटीमीटर, ठीक, डेप्थ यानी गहराई तीन से चार सेंटीमीटर, स्पेसिंग पैंतालीस इंटू बारह। प्लांट पॉपुलेशन की बात करेंगे तो इस हिसाब से एक लाख अस्सी हज़ार लगभग अप्रॉक्स प्लांट लग जाते हैं। सोइंग टाइम जून जुलाई, ठीक है, मैन्योर सौ किलो नाइट्रोजन, पचास किलो फास्फोरस, चालीस किलो पोटास, सौ पचास चालीस, ठीक, दस से पंद्रह ton F I M. Disease में बात करें downy mildew, anthracnose, rust, ergot, grain smut, ये सभी लगते हैं, ठीक। ग्रेन स्मट का साइंटिफिक नेम क्या होता है? स्पेलोथोरा सोरगी होता है। पेस्ट में बात करेंगे तो सूट बग लगता है, ठीक, सोरगम मिज लगता है, सूट फ्लाई लगता है। सूट फ्लाई का साइंटिफिक नेम क्या होता है? एंथ्रागोनिया वेरी वेरी सकाटा बोलते हैं, ठीक। मॉइस्चर पच्चीस परसेंट मॉइस्चर को काट लेंगे, ठीक है। इरिगेटेड कंडीशन में जो इसकी यील्ड होगी पच्चीस से तीस कुंटल होगी और फॉडर पर्पज में तीन सौ से चार सौ कुंटल प्रति हेक्टेयर होगी। अगली क्रॉप पे बढ़ो, ये आपकी सोरगम है, आपकी शुगर केन है, ठीक है। कौन सी है? शुगर केन है। नीचे बढ़ो थोड़ा, हाँ शुगर केन में आ जाओ। देखो अब थोड़ा सामने लिखा हुआ है वो तो आप देख ही लेना, ठीक। साथ साथ हम एक सीक्वेंस बता देंगे, ठीक, सीक्वेंस ज़्यादा अच्छा रहता है। देखो साइंटिफिक नेम क्या होता है? सेकारम स्पीसीज, कई स्पीसीज की होती हैं, फैमिली ग्रेमनी होती है, और क्रोमोसोम कितना होते हैं? <coughs> सॉरी, क्रोमोसोम कितने होते हैं? अस्सी होते हैं, ठीक। अब देखो उत्पत्ति स्थान इंडो बर्मा रीजन है, ठीक। इंडिया में जो है सेकंड पोजीशन है इंडिया की प्रोडक्शन में, नंबर वन पे ब्राजील है, इंडिया है उसके बाद, ठीक, फिर क्यूबा, चाइना वगैरह है, ठीक। ये थोड़ा डाटा पुराना है, आगे आ जाओ, थोड़ा नीचे बढ़ो यहाँ से। हाँ फैमिली तो बता ही चुके हैं, ग्रेमनी होती है। अगर इसकी डिवाइड करेंगे तो इसमें आपका सेकेरम ऑफिसिनरम आता है, इसके अंदर क्रोमोसोम अस्सी होते हैं, ठीक, नोबेल होता है, थिक होता है, जूसी कैन होता है, इसके अंदर फाइबर काफ़ी कम होता है, ठीक, नोबेल थिक जूसी कैन होता है, फाइबर काफ़ी कम होता है और टू बराबर अस्सी होते हैं, ठीक। इसका उत्पत्ति स्थान न्यू गोयना होता है, ठीक है। अच्छा, सेकेरम बारबेरी जो है इसके अंदर क्रोमोसोम बयासी से एक सौ चौबीस के आसपास होते हैं, बयासी से एक सौ चौबीस होते हैं, ठीक। और ये जो होता है इंडियन कैन होता है, मीडियम सुक्रोज होता है, सुक्रोज होता है इसके अंदर और हाई फाइबर होता है, ठीक। सेकेरम साइनेंसिस की बात करेंगे तो ये आपका चाइनीज़ कैन होता है, ठीक है। फाइबर इसके अंदर जो है ज़्यादा होता है और क्रोमोसोम होते हैं एक सौ अठारह, ठीक है। दो वाइल्ड स्पीसीज हैं, सेकेरम स्पॉन्टेनियम और रोबस्टा। जो स्पॉन्टेनियम है बहुत ज़्यादा इसके अंदर कम शुगर होता है और सबसे अधिक फाइबर होता है, और रोबस्टम जो है इसके अंदर फिर शुगर काफ़ी कम होती है। अच्छा आगे आ जाओ, अगर इसको हम बांटें, सही से बांटें, ठीक, यहाँ पे लिखा भी नहीं है। देखो क्लासिफिकेशन की बात करेंगे, ट्रॉपिकल कैन, इंडियन कैन और वाइल्ड कैन। ट्रॉपिकल कैन में अगर बात करेंगे तो सेकेरम ऑफिसिनरम आता है, इंडियन कैन में सेकेरम बारबेरी और साइनेंसिस आता है, साइनेंसिस को कभी कभार चाइनीज कैन भी बोलते हैं। वाइल्ड कैन में आ जाओ, सेकेरम स्पॉन्टेनियम और रोबस्टम आता है, ठीक है, बात आपको याद भी होनी चाहिए। क्लाइमेट जो है ट्रॉपिकल क्लाइमेट इसके लिए चाहिए, कैसी चाहिए? ट्रॉपिकल क्लाइमेट चाहिए, ठीक।
और इसके अलावा जो है ये इसके लिए वाटर रिक्वायरमेंट 2000 मिलीमीटर तक चाहिए, सबसे अधिक वाटर रिक्वायरमेंट इसकी ही होती है। अच्छा, जो इसके लॉन्ग ड्यूरेशन क्रॉप होती है, ठीक, बेस्ट टेम्परेचर 28 से 32 डिग्री सेल्सियस शुगर केन के लिए, और राइपेनिंग के लिए 12 से 14 डिग्री सेल्सियस। सॉइल की बात करेंगे, ठीक, तो सभी सॉइल में अच्छे से हो सकता है। सैंडी लोम सॉइल इसके लिए ज़्यादा अच्छी होती है, सैंडी लोम या क्ले लोम। अच्छा, वेल ड्रेन्ड सॉइल काफ़ी बढ़िया है, सबके लिए होती है। ऑप्टिमम टेम्परेचर, ऑप्टिमम पीएच जो है वो 6.5 से 7.5 के आसपास चाहिए होता है। ये भी तीन तीन महीने में होता है, मतलब तीन स्प्रिंग, आटम और अधसाली। स्प्रिंग वाला जो होता है ये फरवरी से मार्च में, ठीक। अधसाली जो आटम होता है वो सितंबर से अक्टूबर में लगाया जाता है, और अधसाली जो है जून जुलाई से अगस्त में लगाया जाता है। प्लांटेशन टाइम नॉर्थ इंडिया में काफ़ी ज़्यादा स्प्रिंग और आटम उगाया जाता है, अधसाली वाला साउथ इंडिया में उगाया जाता है, ठीक। अधसाली जो अठारह महीने की होती है, बाकी ये दोनों एक एक साल यानी बारह बारह महीने की होती है। अच्छा, अब देखो सीड रेट की बात करेंगे। सीड रेट अगर तीन आंखों वाला है तो पैंतीस से चालीस हज़ार टुकड़े, दो आंखों वाला अस्सी हज़ार टुकड़े, एक आंख वाला है तो एक लाख बीस हज़ार टुकड़े, ठीक। अच्छा, जीरो टिलेज जो है काफ़ी ज़्यादा इसमें अपनाया जाता है। सैलाइन सॉइल जो है इसके लिए अनफिट होती है, ठीक। प्लांटिंग मेथड इसके कई प्रकार के होते हैं, जैसे कि फ्लैट बेड मेथड, ठीक, ridge furrow method, trench method, distant method, है ना, ये सभी मेथड होते हैं। मैकेनिकल प्लांटिंग भी होती है, इसकी फर्रो भी होते हैं, पिट फर्रो भी होता है, ठीक। अपने ज़्यादातर जो है रिज फर्रो ही अपनाया जाता है, ठीक। जो फ्लैट मेथड है ये नॉर्थ इंडिया में भी काफ़ी अपनाया जाता है। वैसे पचहत्तर से नब्बे सेंटीमीटर की इसमें फर्रो रहती है, ठीक, और स्पेसिंग आठ से दस सेंटीमीटर तक रहती है। रिज फर्रो जो है ये साउथ इंडिया में खूब खूब अच्छे से मतलब अपनाया जाता है, ठीक, दस से पंद्रह सेंटीमीटर इसमें गहराई रहती है। ट्रेंच मेथड जो है यू शेप की हो जाती है, बिल्कुल पचहत्तर से नब्बे सेंटीमीटर की स्पेसिंग रहती है इसके अंदर। और ये सभी मेथड जो है, हाँ, एक इसका डिस्टेंट मेथड है, D I S T N T, distant method जो है ये आई I S R Lucknow से निकाला गया है। सिंगल बड स्टेट, एक पूरे सेट जो होता है सिंगल बड वाला, उसमें डाल देते हैं, ठीक। आगे आ जाओ, इरिगेशन में आ जाओ, ठीक। इरिगेशन से न्यूट्रिएंट पे थोड़ा देख लो। न्यूट्रिएंट की बात करेंगे तो नाइट्रोजन जो है 150 से 250 केजी तक, 150 से 250 केजी तक चाहिए होती है। इसमें फिफ्टी परसेंट बेसल डोज, पच्चीस पच्चीस परसेंट जो है वो तीन तीन महीने के अंतराल पे दे देते हैं। तो तीन महीने मतलब पच्चीस परसेंट जो है वो आपकी प्लांटिंग में और पच्चीस परसेंट जो है वो टिलरिंग स्टेज पे देते हैं, ठीक। फास्फोरस सौ से डेढ़ सौ किलो चाहिए होती है लगभग, और पोटास सौ से डेढ़ किलो सौ किलो के जी चाहिए होती है, ठीक, यानी हंड्रेड से हंड्रेड फिफ्टी के जी। सल्फर की बात करेंगे तो पंद्रह से बीस के जी चाहिए होती है और जिंक सल्फेट दस किलो तक चाहिए होती है। अच्छा, जर्म आपकी सिंचाई में आ जाओ, germination phase, formative phase, grunt phase और मैच्योर फेज, ये चार तो कब से सबसे अच्छी फेज होती हैं, ये मतलब एक तरीके से वो क्रिटिकल होती हैं। सबसे क्रिटिकल फॉर्मेटिव स्टेज होती है। जर्मिनेशन स्टेज साठ दिन में आती है, फॉर्मेटिव स्टेज साठ से एक सौ तीस दिन में आती है, ग्रैंड ग्रोथ एक सौ तीस से दो सौ पचास दिन में आती है और मैच्योरिटी दो सौ पचास से तीन सौ पैंसठ दिन में आ जाती है, ठीक। फर्रो मेथड काफ़ी कॉमन मेथड होता है, ठीक। रटोनिंग इसमें की जाती है, इसमें नेपियर ग्रास दोनों में की जाती है।
अच्छा, फॉर्मेटिव स्टेज जो होती है इसे हम ग्रैंड फेज स्टेज भी बोलते हैं, ठीक, मोस्ट सेंसिटिव स्टेज होती है। अच्छा, अब देखो इसके जो जो उसका पुष्पक्रम होता है उसे हम लोग एरोइंग बोलते हैं, ठीक। और क्रॉप लॉगिंग का कॉन्सेप्ट किसने दिया था? एच एफ क्लेमेंटिफ ने दिया था, ठीक, यहीं से याद रखो इसको। अच्छा, आर्टिफिशियल राइपनिंग के लिए हम क्या करते हैं? पोलेरिस या ग्लाइकोफोसेट, ग्लाइकोफोस्फिन डाल देते हैं, ठीक, ग्लाइफोस्फिन डाल देते हैं, ये फोसिन बोलते हैं इसे। और हाँ, ब्लाइंड होइंग इसमें की जाती है। स्टार्टिंग जब जर्मिनेशन नहीं होता है तो हम लोग उसे खुरपी से पूरा अच्छे से कर देते हैं, तो ब्लाइंड होइंग कहलाती है। हार्वेस्टिंग की बात करेंगे, ब्रिक्स रेशियो इसमें सोलह से अठारह परसेंट होना चाहिए। किससे नापते हैं? रिफ्रैक्टोमीटर से नापते हैं, ठीक। फेलिंग टेस्ट में बात करेंगे तो ये पॉइंट फाइव परसेंट तक ग्लूकोज की मात्रा कम होनी चाहिए। क्रॉप लॉगिंग कॉन्सेप्ट जो है एच एफ क्लेमेंटिस ने दिया था, ठीक। और वाटर लॉगिंग जो है ये आप जानते ही हो, ठीक। बाई प्रोडक्ट के रूप में वैगस, मोलेसेस, प्रेस मड, ठीक, ये सभी बनता है। जो वैगस, वैगसस होता है वो फ्यूल और पेपर के लिए बनाने में काम आता है। मोलेसेस दारू बनाने के, अल्कोहल बनाने के लिए काम आता है। प्रेस मड जो है एसिडिक सॉइल को हटाने के लिए काम में आता है, ठीक। अच्छा, इंस्टीट्यूट की बात करेंगे तो sugar cane breeding institute S B I Coimbatore Tamil Nadu में है। Institute of sugar cane research I I S R Lucknow Uttar Pradesh में है। Indian sugar institute I S I, ठीक, ये आपका कानपुर में है। अच्छा, ये शुगर इंस्टीट्यूट है, ठीक है। इंडियन शुगर मिलेट एसोसिएशन जो है वो न्यू दिल्ली में है। National federation of cooperative sugar factories जो है लिमिटेड, ये न्यू दिल्ली में है। All India coordinate research project of sugar cane जो है आपके उन्नीस सौ सत्तर इकहत्तर में स्टार्ट हो गया, हो गया था। इंटरनेशनल की बात करेंगे तो international society of sugar cane जो है वो आपके मॉरिशस में है, और आपका Brazilian society of sugar cane जो है आपकी ब्राज़ील में है। अच्छा, जूस की बात करो तो जूस भैया जो है, अच्छा गैसोल में कितना पेट्रोल होता है? अस्सी परसेंट पेट्रोल होता है, बीस परसेंट अल्कोहल होता है, ठीक। अब देखो ये तो क्वेश्चन आ गया इंपॉर्टेंट, थोड़ा इससे पहले जान लो। जूस में, जूस की बात करेंगे तो ऑर्डिनरी जो, जो क्रेशर होता है उससे पचास से पैंसठ परसेंट तक जूस निकलता है। पावर क्रेशर होता है साठ से सत्तर परसेंट निकलता है। वैक्यूम प्रेशर जो होता है सत्तर से पचहत्तर परसेंट निकलता है, ठीक। ऑर्डिनरी पचास से पैंसठ, पावर क्रेशर साठ से सत्तर, वैक्यूम सत्तर से पचहत्तर। सुक्रोज की अगर केन की बात करेंगे तो तेरह से चौबीस परसेंट तक होता है, ठीक। यानी सुक्रोज कितना होता है केन में। गुड़ जो होता है गुड़ वो दस परसेंट होता है, ठीक। क्रिस्टलाइज शुगर जो होती है वो sixty two point five percent होती है। मोलेसेस थ्री पॉइंट फाइव से फोर परसेंट। राब, राब जानते हो, वो अठारह से बीस परसेंट होती है, ठीक। डिजीज में आ जाओ, रेड राट किसे लगता है? कोलेटोट्राइकम फाल्केटम से लगता है, ठीक। और फाइलोस्पोरा टुक, टुकमेंसिस इसकी परफेक्ट स्टेज होती है। इसमें जो है आफ्टर लेगो स्किटिमिनेसिया पे लगता है। सेट रॉट को हम लोग पाइनएप्पल डिजीज बोलते हैं, ये शुगर केन में लगता है, ठीक। क्रेटोसाइटस पैराडॉक्सा बोलते हैं। बिल्ट जो है सिफेलोस्पोरियम सचारी। गमेसिस डिजीज जो है जेंथोस, जेंथोमोनास एक्सोपंडिस से लगता है। रेड स्ट्रिप जो है स्यूडोमोनास रुब्री, रुब्रीवलेनियस से लगता है, ठीक। रटून जो है वो क्लेबिस्पस, वो सॉरी क्लेवी वेक्टर जाइलिम से लगता है। रटून स्टनिंग डिजीज, रटून की ग्रोथ रुक जाती है। और ग्रासी सूट जो है फाइटोप्लाज्मा से लगता है। ये आपके एग्जाम में ज़्यादातर पूछा जाता है, ग्रासी सूट, याद रखना।
मेजर इंसेक्ट की बात करेंगे तो अर्ली सूट बॉरर जो है चाइलो इन्फस्कुटेलस होता है, इंटरनोड बॉरर चाइलो सेकेरीफेगस होता है, इंपॉर्टेंट नहीं है। टॉप सूट वाला इंपॉर्टेंट है, एक मिनट, टॉप सूट इंपॉर्टेंट है आपके लिए। टॉप सूट की बात करेंगे तो इसमें जो है आपका वो आपका स्क्रायोफोगा एक्सर्पिटलस, स्क्रायोफोगा एक्सर्पिटलस, ठीक है। और इसके अलावा मिलीबग सेचेरोकोकस सेचारी, ठीक है, व्हाइट फ्लाई एलिरोलोबस बारबाडेंसिस, ठीक, वैसे तो बेमेसे टबेसाई भी होता है। अच्छा, बाकी ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो अर्थिंग कब करते हैं इसमें, ये जून जुलाई के आसपास करते हैं, ठीक। सबसे अधिक प्रोडक्टिविटी तमिलनाडु में है और अधिशाली जून जुलाई में होता है। नोबेल कैनको सेकरम ऑफिसिनम बोलते हैं, सोलह से अठारह परसेंट इसमें ब्रिक्स होता है, ठीक। ये यहाँ तक आपका हो गया। यील्ड जो है साठ से सत्तर टन होती है प्रति हेक्टेयर, साउथ में एक हज़ार से बारह सौ क्विंटल तक होती है, दस से बारह टन तक होती है, ठीक है, याद रखना आप लोग। इतना आपका हो गया। अब आपका चिकपी पल्सेस आ जाएंगे, तो पल्सेस का हम एक वीडियो बना चुके हैं, उसको अभी हम यहीं पे मर्ज कर देंगे, ठीक, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो उस आगे ले आएंगे ना इसको, आगे बढ़ो, टबेको पे पहुँचो, टबेको हो या ऑयल सीड हो, ठीक। इसको रोक के हम आगे बढ़ा लें तुम्हें भी दिक्कत नहीं होगी, टाइम ख़राब नहीं होगा। ये कॉटन मिल गया, ठीक है। ये पल्सेस वाला हम वीडियो में हम जो है मर्ज कर देंगे, क्वेश्चन आंसर वाला होगा, लेकिन पूरा जानकारी पूरी होगी। फाइबर में आ जाओ, फाइबर में कॉटन है, कॉटन को वाइट गोल्ड बोलते हैं, ठीक, क्या बोलते हैं, वाइट गोल्ड बोलते हैं। अच्छा, एक किंग ऑफ अप्राइसल फाइबर भी बोलते हैं। अब देखो आगे देखोगे तो इसका साइंटिफिक नेम क्या होता है, कॉटन का होता है गॉसिपियम स्पीसीज है, ठीक, आपके कई प्रकार के होते हैं, वहाँ आगे डिस्कस करेंगे। फैमिली क्या होती है, मालवेसी होती है, ठीक। क्रोमोसोम्स अगर अमेरिकन में बावन होते हैं, ठीक। उत्पत्ति स्थान की बात करेंगे तो इंडिया होता है, ठीक। कॉटन को हम लोग व्हाइट गोल्ड भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं, व्हाइट गोल्ड बोलते हैं, ठीक। और ये जो है इसकी जो जो लेंथ है वो एरेलोमीटर से नापते हैं, ठीक। डे नेचुरल प्लांट होता है, जर्मिनेशन जो है इपीजियल होता है, ठीक। और ऑयल इसके अंदर पंद्रह से पच्चीस परसेंट तक होता है। ये तो जानकारी जनरल हो गई। दो, दो तरीके के हाँ फैमिली हो गई, मालवेसी हो गई, एनुअल प्लांट होता है। दो तरीके की ब्रांच होती हैं, वेजिटेटिव मतलब मोनोपोडाइल और सिम्पोडाइल। जो मोनोपोडाइल होता है वेजिटेटिव ब्रांच होती है, सिम्पोडाइल जो होती है वो रिप्रोडक्टिव ब्रांच होती है। ये गॉस अगर क्लासिफिकेशन की बात करेंगे तो ये आपका जो है इसकी बीस स्पीसीज हैं, लेकिन चार जो है वो कल्टीवेटेड है, ठीक। उसमें आपकी जो आती हैं वो आपकी गॉस्पिसियम हिर्सुटम, ठीक, गॉस्पिसियम आर्बोरियम, ठीक। आर्बोरियम और हर्बेसियम जो है इनमें दोनों में ये आपके दोनों में छब्बीस छब्बीस क्रोमोसोम्स होते हैं, ठीक। और ये देसी कॉटन कहलाते हैं। और हिर्सुटम और बारबेडेंसिस जो है ये आपके अमेरिकन होते हैं, ठीक। ये इसमें जो है twenty fifty two fifty two के आसपास क्रोमोसोम्स होते हैं, ठीक, बावन क्रोमोसोम्स होते हैं। सबसे बात करेंगे तो गॉसिपियम हिर्सुटम जो है वो छत्तीस परसेंट होता है पूरे वर्ल्ड में, यानी सबसे अधिक हाइब्रिड होता है चालीस परसेंट। फिर हिर्सुटम यानी अमेरिकन होता है छत्तीस परसेंट, आर्बोरियम सोलह परसेंट, हार्बेसियम और बारबेडेंसिस ये थोड़े काफ़ी कम होते हैं, हार्बेसियम आठ परसेंट और बारबेडेंसिस सबसे कम होता है पॉइंट टू परसेंट के आसपास। वैरायटी में आ जाओ, गॉसिपियम जो आर्बेरियम है वो लोहित और विरनार, लोहित और विरनार आर्बेरियम की वैरायटी है। हार्बेसियम में दिग्विजय और संजय, ठीक। हिर्सुटम में बात करेंगे तो गंगानगर, अगेती और बीकानेरी नरमा, बारबेडेंसिस की बात करेंगे तो सुबिन और सुजाता, ठीक है, वो बारबेडेंसिस की है, इसे इजिप्टियन कॉटन भी बोलते हैं। अच्छा, हाइब्रिड में एच फोर पहली कमर्शियल हाइब्रिड वैरायटी है, ठीक, ये आपकी क्रॉस जी सड़सठ और अमेरिकन नेक्टरलेस के क्रॉस से विकसित की गई थी, ठीक। जी सिक्स सिक्स सेवन और अमेरिकन नेक्टरलेस ये डॉक्टर सी टी पटेल ने डेवलप की थी गुजरात एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में, सूरत में 1970 में, ठीक। ये इंटर आपके क्रॉस आप किसका है, इंटर हिस्टम, इंटर हिर्सुटम क्रॉस है, ठीक है, दोनों हिर्सुटम वैरायटी ही होती है। बारह लक्ष्मी जो है वो इंटर स्पेसिफिक हाइब्रिड वैरायटी होती है जो गॉस्पिसियम हिर्सुटम और गॉस्पिसियम बारबेडेंसिस के क्रॉस से विकसित की गई है। ये आपके जो है धारवाड़ से विकसित की गई है, ठीक है। एम सी यू फाइव ये एक्स्ट्रा लॉन्ग स्टेपल वैरायटी है, ठीक। मारू विकास जो है, मारू विकास बड़ा गजब लग रहा है, ठीक। ये हाइब्रिड वैरायटी है हिर्सुटम की, ठीक, मेरे विकास में छोटे भाई का नाम है। ये फर्स्ट, फर्स्ट हाइब्रिड वैरायटी है हिर्सुटम की जो राजस्थान से डेवलप की गई थी। सविता और सूर्या, ठीक, इंटर स्पेसिफिक वैरायटी है। धनलक्ष्मी या डीलिंटिंग या डिफ्यूजिंग जो होते हैं, हाँ धनलक्ष्मी जो है, अच्छा डीलिंटिंग क्या होता है, डीलिंटिंग में क्या करते हैं, सल्फ्यूरिक एसिड वगैरह डाल के डीलिंटिंग करते हैं, या लिंट से सीड को अलग करना है डीलिंटिंग कहलाता है, ठीक। ये जो है आ, क्या करता है, पैथोजन वगैरह को नष्ट कर देता है। सीड रेट में आ जाओ तो देसी cotton, American cotton, hybrid cotton. देसी कॉटन की सीड रेट दस से अठारह किलो, ठीक, और अमेरिकन की पंद्रह से पच्चीस किलो, हाइब्रिड की दो से तीन किलो, ठीक। ऑप्टिमम पॉपुलेशन की बात करेंगे तो पचास से अस्सी हज़ार तक होती है। बीटी कॉटन की सीड रेट एक से डेढ़ किलो होती है, ठीक, यानी देसी की हाइब्रिड की दो से तीन किलो, बीटी की एक से डेढ़ किलो, देसी की दस से अठारह, अमेरिकन की पंद्रह से पच्चीस, याद रखना बस। नॉर्थ इंडिया में पहली फोर्टनाइट ऑफ मई, मई के पहले फोर्टनाइट में मतलब लगा दिया जाता है। सेंट्रल इंडिया में जून जुलाई में, और तमिलनाडु में सितंबर अक्टूबर में, ठीक। अल्ट्रा नेरो ड्रो कोई काम का नहीं है, ठीक। कॉटन में स्क्वायरिंग फ्लावर बड का आना ही कहलाता है। टॉपिंग ऊपर की ब्रांच को हटाना टॉपिंग कहते हैं। जिनिंग फाइबर से सीड को अलग करना जिनिंग कहलाता है, ठीक। तीस से चालीस, तीस से पैंतीस परसेंट जिनिंग परसेंटेज होता है इसके अंदर। वीड के लिए कई वीड है, कंट्रोल कर सकते हो, और हमें टू फोर्टी वगैरह डाल दो, ठीक। और टू फोर्टी रेसिस्टेंट है किसके ऊपर, कॉटन जीन टी फिट ए। अच्छा, तीर कॉटन से रिलेटेड है, बैड ओपनिंग ऑफ बॉल, ठीक है। प्रीमेच्योर सबसे बड़ा डिफीट मतलब सब पहले ही फट जाती है। क्रिंकल लीफ जो है मैंगनीज की कमी से होता है, लिटिल लीफ जिंक की कमी से होता है, ठीक है। आगे बढ़ो, इंपॉर्टेंट पॉइंट में आ जाओ। Fibre length, genetic trait, origin आपको कॉटन इंडिया, लेंथ जो है, लिंट जो परसेंट होता है तैंतीस परसेंट होता है। फाइबर मैच्योरिटी एरेलोमीटर से नापते हैं। फाइबर की थिकनेस है नेपीनेस बोलते हैं उसे, ठीक। फाइबर थिकनेस किसे नापते हैं, नेपीनेस। अच्छा, इस और वन वेल एक सौ सत्तर किलो की होती है। ऑयल कंटेंट फोर्टीन पॉइंट फाइव से ट्वेंटी फाइव पॉइंट सिक्स होता है, चौदह दशमलव पाँच से पच्चीस दशमलव छः होता है, ठीक। कॉटन फाइबर को हम लोग क्या बोलते हैं, ये जो है इसको सीड कोट बोलते हैं। अच्छा, अब देखो क्लाइमेट इसके लिए कैसे चाहिए, वार्म सीजन क्लाइमेट चाहिए, ठीक। जर्मिनेशन कैसा होता है, सोल जर्मिनेशन के लिए सोलह डिग्री सेल्सियस मतलब सिक्सटीन डिग्री सेल्सियस चाहिए, ठीक। प्रॉपर वेजिटेटिव ग्रोथ इक्कीस से सत्ताईस डिग्री, इक्कीस से सत्ताईस डिग्री प्रॉपर वेजिटेटिव ग्रोथ के लिए। अच्छा, जो टॉलरेंट क्रॉप होती है, ठीक है, टेम्परेचर टेम्परेचर के लिए, ठीक, हाई टेम्परेचर टॉलरेंट जो है वो लगभग तैंतालीस डिग्री टेम्परेचर तक टॉलरेंट कर लेती है, यानी तैंतालीस डिग्री टेम्परेचर जो है वो कॉटन टॉलरेंट कर लेता है, ठीक। थक भी गए हैं यार, काफ़ी टाइम भी हो गया ना, एक पानी पीना। देखो देसी कॉटन जो है सीड रेट पे आ जाओ, बता चुके हैं फिर से एक बार फिर से, सीड रेट इंपॉर्टेंट है। देसी कॉटन की 10 से 15 किलो, अमेरिकन की 18 से 20 किलो, हाइब्रिड की 2 से 3 किलो, बीटी कॉटन एक से डेढ़ किलो, ठीक। आगे बढ़ो, नॉर्थ इंडिया में मई में, फ्रंटल इंडिया में जून जुलाई, ठीक, तमिलनाडु में सितंबर अक्टूबर। मैन्योर फर्टिलाइजर बता ही चुके हैं, नहीं बताया शायद, पंद्रह से बीस किलो मैन्योर, चालीस से साठ नाइट्रोजन, पच्चीस से तीस फास्फोरस और पच्चीस से तीस जो है पोटास भी चाहिए होती है। जो स्टेज, जो क्रिटिकल स्टेज होती है इरीगेशन की, वो आपकी फ्लावरिंग और बॉल फॉर्मेशन होती है, फ्लावरिंग और बॉल फॉर्मेशन। जिनिंग जो है तैंतीस परसेंट जानते हो, टॉपिंग जानते हो, बीटी कॉटन जानते हो, ठीक, जेनेटिक जेनेटिक इंजीनियरिंग से डेवलप की जाती है बीटी वैरायटी। अच्छा, डिजीज में आ जाओ, एंगुलर लीफ स्पॉट, ठीक, angular leaf spot, vascular wilt disease, anthracnose, root rot. Insect इसका इंपॉर्टेंट है। अमेरिकन बॉल वर्म का साइंटिफिक नेम क्या होता है? हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा। पिंक बॉल वर्म का क्या होता है? पेक्टिनोफोरा गॉसिपिल्ला, ठीक। स्पॉटेड बॉल वर्म का क्या होता है? एरिस बिटिल्ला। तीनों याद रखना, स्पॉटेड एरिस बिटिल्ला, ठीक, American Helicoverpa armigera, pink bollworm Pectinophora gossypella. इसके अलावा रेड कॉटन बग लगता है डाइसिट्रस कैंगुलेटस से, ठीक, लीफ रोलर लगता है सिलिप्टा डेरिगोटा से, ठीक है, white fly Bemisia tabaci, cotton aphid Aphis gossypii. Yield की बात करेंगे, कॉमन पंद्रह से बीस कुंटल, हाइब्रिड पच्चीस से तीस कुंटल, ठीक, खत्म। अब आज जूट पे उड़ते हुए आ जाओ, बिल्कुल जूट पे। <clears throat> मोस्ट इंपॉर्टेंट फाइबर है इंडिया का, ठीक है, आप जानते हो। साइंटिफिक नेम क्या होता है? कॉरकोरस स्पीसीज है, ओलिटोरियस, और दो दो तरीके का होता है, फैमिली टीलियसी होती है। इंपॉर्टेंट फैक्ट जो अगर बात करेंगे तो उत्पत्ति स्थान इसका क्या होता है? इंडिया होता है। क्रोमोसोम चौदह होते हैं, ठीक। एक वेल का वजन एक सौ अस्सी के जी होता है, ठीक। ओलिटोरियस जो है वो मेठा या पोटा या टोसा जूट बोलते हैं, ठीक। Well drained soil, sandy soil इसके लिए अच्छी होती है। कैप्सुलेरिस की बात करेंगे, व्हाइट जूट होता है, ठीक है। वेट 180 किलो एक बेल का, सीड रेट छः से आठ किलो, ठीक। आ गया जाओ। पूरे वर्ल्ड में मतलब बात करेंगे सबसे अधिक जो है सत्तर परसेंट एरिया किसका होता है? कैप्सुलेरिस का होता है, ओलिटोरियस का बाकी बचा हुआ। क्लाइमेट इसके लिए जो है बात करेंगे तो भैया क्लाइमेट जो है वो वार्म और ह्यूमिड क्लाइमेट चाहिए, ठीक है। चौबीस से पैंतीस डिग्री टेम्परेचर, ट्वेंटी फोर से thirty seven degree Celsius temperature चाहिए। ऑप्टिमम टेम्परेचर जो है thirty four degree Celsius, thirty four, ठीक है। Soil loam soil, alluvial soil चाहिए, ठीक। लेटराइट और गेरबियस सॉइल जो है नॉट सुटेबल है। नॉर्मल सॉइल पीएच जो है सिक्स से सेवन पॉइंट फाइव चाहिए। जूट दो तरीके का बता ही चुका है, कैप्सुलेरिस मार्च अप्रैल, ओलिटोरियस अप्रैल मई, ठीक। जनरली जो है हम लोग भैया देखते हैं कि आप जो अप्रैल में सोइंग हो, होती है वो सबसे अच्छा रिजल्ट देती है अप्रैल वाली। सीड रेट बात करेंगे जो ओलिटोरियस है, ठीक, वो लाइन सोइंग की बात करें पाँच किलो पड़ेगा। कैप्सुलरिस वाइट वाला है वो सात किलो पड़ेगा। ब्रॉडकास्टिंग मेथड से जो ओलिटोरियस है वो सात किलो पड़ेगा। कैप्सुलरिस यानी वाइट जूट जो होता है वो दस किलो पड़ेगा। स्पेसिंग ओलिटोरियस में पच्चीस into five, twenty five into five और वाइट वाला जो होता है कैप्सुलरिस, ठीक, वो आपका थर्टी इंटू फाइव होता है। प्रोडक्शन चालीस से पैंतालीस कुंटल या पैंतालीस से पचास कुंटल, पचास सॉरी पैंतालीस पचास टन प्रति हेक्टेयर हो जाता है, ठीक। फाइबर टू से टू पॉइंट फाइव टन, ठीक। हार्वेस्टिंग जो है लगभग एक सौ बीस से एक सौ पचास दिन में कर लेते हैं, ठीक। तो पूरा उसका सार हो गया। रेटिंग इसी रिलेटेड है, ठीक। आ जाओ पटेटो, पटेटो तो आपके वैसे हॉर्टिकल्चर में पढ़ाएंगे, आगे बढ़ो उसको, आगे बढ़ाओ, बिल्कुल बढ़ाओ आगे। ये क्या है? अच्छा हाँ ये इंपॉर्टेंट है, पढ़ो ग्राउंड नट। यहाँ से आपके वो ऑयल सीड स्टार्ट है, ठीक। ऑयल सीड स्टार्ट करते हैं। देखो ऑयल सीड में आपके ग्राउंड नट है, एरेकस हाइपोजिया बोलते हैं, ठीक। हम स्पीड में बोलेंगे थोड़ा और, ठीक है, काफ़ी लंबा वीडियो हो रहा है। हाँ, एरेकस हाइपोजिया, फैमिली लेग्यूमिनेसी, टेंशन ना लो, इसको हम एक डिटेल में ले आएंगे, ठीक। फैमिली लेग्यूमिनेसी होती है, उत्पत्ति स्थान जो है इसका लेग्यूमिन आपका ब्राजील होता है। क्रोमोसोम चालीस होते हैं, ठीक। इसे हम लोग मंकी नट या आर्ट्स नट भी बोलते हैं, पीका नट भी बोलते हैं। दो तरीके की होती है, एक सीधी वाली, एक स्प्रेडिंग फैलने वाली, ठीक। सीधी वाली की बात करेंगे, ठीक, ये जो बंच टाइप होती है और स्प्रेडिंग जो ट्रेलिंग टाइप होती है। Arachis hypogaea fasciculata, fasciculata bunch type होती है, ये जो सीधी बढ़ने वाली होती है। स्प्रेडिंग वाली जो होती है आपका एरेकस हाइपोजिया वैरायटी प्रोकम्बनेंस होती है। क्लाइमेट इसके लिए कैसी चाहिए, ग्राउंडनट जो है वो ट्रॉपिकल प्लांट होता है, ठीक। लॉन्ग डे कंडीशन चाहिए होती है, ठीक। बेस्ट सुटेबल जो टेम्परेचर है पच्चीस से तीस डिग्री सेल्सियस चाहिए होता है, बीस से कम और पैंतीस से अधिक में जो है ग्रोथ इसकी रुक जाती है। सॉइल वेल ड्रेन्ड संडी या संडी लोम सॉइल चाहिए, ठीक। अच्छा, क्ले या हैवी सॉइल जो है इसके लिए सुटेबल नहीं होती है। पीएच जो है छः से साढ़े छः, ठीक, सिक्स से six point five. Seed rate bunch type में सौ से एक सौ बीस किलो, स्प्रेडिंग में अस्सी से सौ किलो, ठीक, सौ से एक सौ बीस किलो, अस्सी से सौ किलो। सोइंग टाइम की बात करेंगे तो भैया सोइंग टाइम जो खरीफ का है वो आपके लास्ट वीक ऑफ जून, जून के लास्ट वीक में होता है, और जो आपके रबी का होता है नवंबर से दिसंबर में होता है, ठीक। और जर्मिनेशन जो है हाइपोजिल होता है, स्पेसिंग बंच में तीस इंटू पंद्रह, और स्प्रेडिंग की बात करें तो पैंतालीस से पंद्रह, पैंतालीस से पंद्रह, ठीक है। प्लांट पॉपुलेशन बंच में लगभग दो दशमलव दो लाख, स्प्रेडिंग में एक लाख अड़तालीस हज़ार, रबी में चार लाख तक प्लांट लग जाते हैं। सेल्फ पॉलिनेटेड क्रॉप है, सी थ्री प्लांट है, शॉर्ट डे प्लांट है, हाइपोजियल जर्मिनेशन होता है, ठीक। ग्राउंड नट पैंतालीस परसेंट ऑयल करती है, छब्बीस परसेंट प्रोटीन होती है, सेलिंग परसेंट सत्तर परसेंट तो होता है, ठीक। नाइट्रोजन के अगर इसके छिलके मतलब खली में नाइट्रोजन की बात करें तो सेवन पॉइंट एट परसेंट तक नाइट्रोजन होती है, वन पॉइंट फाइव फास्फोरस होती है, वन पॉइंट थ्री जो है वन पॉइंट फाइव पोटास होती है, ठीक। आप देखो अफ्लाटॉक्सिन के कारण कभी कभी मुंह में रखते हो फट से फेंक देते हो, ठीक, वो फंगस होता है एस्पर एस्परजिलस के कारण। डिजीज अर्ली सूट स्पॉट यानी टिक्का, सर्कोस्पोरा आर्चिडिकोला, आसे अगेती, ठीक, आसे अगेती, आर से आर्चिडिकोला, पाँच से पचहत्तर, पाँच से परसोनाटा, ठीक। आ गया रस्ट में पक्सीनिया आरेचिडिस स्टीम रॉट, स्क्लेटोरियम रोफिसी, ठीक। व्हाइट ग्रब काफ़ी खतरनाक डिजीज है, होल्ट्रोट्राइकस कोंगिसोनिया, ठीक। एफिड जो है एफिस क्रेसिबोरा, groundnut bud borer Anarasia affinis, ठीक। पॉड बॉरर एनाफोल्फिस स्टेलिस, कोई काम के नहीं है आपके। इल्ड में आ जाओ, बंच टाइप पंद्रह से बीस कुंटल, स्प्रेडिंग टाइप तीस से बीस से तीस कुंटल, ठीक। आगे बढ़ो, कोई इंपॉर्टेंट काम लिखा, हाँ, बंच टाइप वैरायटी में ज्योति और स्प्रेडिंग टाइप में चंद्रा, ठीक। ज्योति चित्रा चंद्रा कौशल जब जवान हो जाते हैं किसान अंबर कादिर उसके पीछे पड़ जाते हैं। तो ज्योति चित्रा चंद्रा कौशल जवान अंबर किसान कादिर, ये सभी किसकी वैरायटियाँ हैं? मूंगफली की वैरायटियाँ हैं। आगे आओ, अब डिटेल में बढ़ाएंगे तो बताएंगे अच्छे से, तो रिवीजन चल रहा है फटाफट। बटर के लिए हो गया ब्राजील, हो गया गुजरात, हाँ सबसे अधिक कहाँ गुजरात में होती है। सेलिंग परसेंट सत्तर परसेंट होता है, ऑयल कितना चालीस से पैंतालीस परसेंट, ग्राउंडनट केक में seven point eight percent nitrogen होती है। बेस्ट सुटेबल सैंडी के लिए, स्पेसिंग ग्राउंडनट तीस to ten, high yielding variety की बात करें स्प्रेडिंग टाइप होती है, ठीक। पैकिंग, हाँ पैकिंग पचपन दिन में आती है। एक इसमें रिलेटेड है टर्म जिसे बोलते हैं पॉपिंग, पॉपिंग जो है वो कभी कभी दाना नहीं बनता, कैल्शियम कमी से होता है, ठीक। फ्रूट ऑफ ग्राउंडनट के जो है नट बोलते हैं, ठीक। केमिकल फ्लोरल इनिशिएशन के लिए यूज होता है नेफ्थलीन एफ्टिक एसिड, हर्बिसाइड यूज होता है टोकी थर्टी फाइव, ठीक। बिटरनेस करनाल में अफ्लाटॉक्सिन कारण आती है, प्रोटीन कंटेंट छब्बीस परसेंट, गाइनोफोर्स जो है इन्हें हम लोग पैग बोलते हैं, ठीक। पैकिंग पचपन दिन में आती है। येलोइंग ऑफ ग्राउंडनट जो है आयरन की कमी से होती है। रोसेट डिजीज बारिश से होता है। मेजर पेस्ट है ग्राउंडनट का व्हाइट ग्रब, ठीक। और व्हाइट नेक्रोसिस जो है वो आपकी थ्रिप से होती है, ठीक है। आजा सोयाबीन पे उड़ते हुए पहुंचो बिल्कुल। सोयाबीन, सोयाबीन का साइंटिफिक नेम क्या होता है? ग्लाइसिन मैक्स होता है। सोयाबीन की फैमिली क्या होती है? लेग्यूमिनेसी होती है। सोयाबीन को वंडर क्रॉप येलो ज्वेल ज्वेलरी भी बोलते हैं, ठीक। अब देखो सबसे अधिक ऑयल सीड जो उगाई जाती है वो ग्राउंडनट होती है। अपने यूएसए में सोयाबीन खूब अच्छे से उगाई जाती है। आपकी जो ईस्टर्न एशिया चाइना इसका उत्पत्ति स्थान होता है, ठीक। इसे वंडर क्रॉप येलो ज्वेल भी बोलते हैं, जानते हो। इन्फ्लोरेसेंस का रेसिम होता है, फ्रूट को हम लोग पॉड बोलते हैं, और सोयाबीन सी थ्री या शॉर्ट डे प्लांट होता है, ठीक। सोयाबीन में बयालीस परसेंट प्रोटीन होती है, बीस परसेंट ऑयल होता है। जर्मिनेशन की बात करेंगे तो ईपीजीएल जर्मिनेशन होता है, ठीक, ईपीजीएल होता है, याद रखना। क्लाइमेट की बात करेंगे तो वार्म और मॉइस्ट क्लाइमेट चाहिए। मिनिमम टेम्परेचर दस डिग्री, ऑप्टिमम टेम्परेचर छब्बीस से तीस डिग्री, ठीक, छब्बीस से तीस तक। और जो सॉइल टेम्परेचर चाहिए वो साढ़े पंद्रह के आसपास चाहिए। Soil well drained, pH well drained fertile loam soil चाहिए, ठीक। पीएच जो है सिक्स से सेवन पॉइंट फाइव के आसपास चाहिए। सोडिक सैलाइन सॉइल जो है जर्मिनेशन में कभी कभी इनहिबिट कर देती है, रोक देती है। सीड रेट की बात करेंगे तो स्पेसिंग जो होती है वो कॉमन स्पेसिंग जो है सत्तर से अस्सी किलो होती है, ठीक। लेट प्लांटिंग सौ से डेढ़, सौ से एक सौ बीस किलो होती है। स्पेसिंग, सॉरी यार क्या बोल रहा था, दिमाग खराब हो गया। <laughs> कॉमन जो है वो सीड रेट कितनी चाहिए? सत्तर से अस्सी किलो चाहिए। बोल कुछ रहे हैं, दिमाग में कुछ है, निकल कुछ और रहा है। कॉमन जो है वो सीड रेट सत्तर से अस्सी किलो चाहिए, लेट प्लांटिंग सौ से एक सौ बीस किलो चाहिए, ठीक है। खत्म, क्लियर, आराम आराम बोले। <laughs> स्पेसिंग जो है वो तीस से दस सेंटीमीटर, यानी तीस सेंटीमीटर और दस सेंटीमीटर, यानी तीस इंटू दस। अच्छा, प्लांट पॉपुलेशन तीन से चार लाख, डेप्थ ऑफ सोइंग तीन से चार सेंटीमीटर। आ जाओ, ये तो इंपॉर्टेंट बातें हो गई। एरिया मध्य प्रदेश में खूब है, प्रोडक्शन मध्य प्रदेश में अच्छा है, प्रोडक्ट प्रोडक्टिविटी आंध्र प्रदेश में है। फैमिली लेग्यूमिनेसी इन्फ्लुएंस रेसिम होता है, फ्रूट पॉड होता है, soybean C three short day plant है। हाँ, वैरायटी में Bragg, Lee, Kent, black heart, Clark sixty three. Indian variety में अंकुर अलंकार, शिलाजीत गौरव, ठीक, आगे बढ़ जाओ। डेप्थ ऑफ सोइंग तीन सेंटीमीटर, स्पेसिंग तो बता ही चुके हैं, प्लांट पॉपुलेशन बता ही चुके हैं। मेजर बीट जो है इकाइनोक्लोबा कोलेनम होता है, ठीक। प्री प्लांट इनकॉर्पोरेशन जो है के लिए हम लोग जो हर्बिसाइड यूज करते हैं वो कौन सा है, फ्लोरोक्लोरालिन है, ठीक। प्री इमरजेंस में कौन सा यूज करते हैं, एलाक्लोर मेट्राब्यूजिन, ठीक, खत्म। अब आ जाओ मस्टर्ड पे, ठीक। मस्टर्ड यार भाई साहब <clears throat> पानी पिए यार। आ जाओ मस्टर्ड पे, देखो जल्दी जल्दी बोलेंगे, कम बोलेंगे। देखो मस्टर्ड जो होता है साइंटिफिक नेम क्या होता है, ब्रेसिका स्पीसीज, फैमिली क्रूसीफेरी, उत्पत्ति स्थान चाइना, ठीक। मस्टर्ड की स्पीसीज है, इनमें आपकी जो सरसों होती है इसे हम ब्रेसिका कंपेस्टिस बोलते हैं, रेप सीड होती है ब्रेसिका नेपस बोलते हैं। जो आपकी ब्राउन मस्टर्ड होता है ब्रेसिका जुसिया कहलाता है, ब्लैक मस्टर्ड को ब्रेसिका नाइग्रा बोलते हैं, ठीक। और जो तुरैया होती है ब्रेसिका रापा बोलती है, और तारा मेरे को इरुका फटाइवा बोलते हैं। खत्म बात, आगे आ जाओ। ब्राउन सरसों जो है, ठीक, पूसा कल्याणी वैरायटी है। येलो सरसों की बेनॉय वैरायटी है। क्रांति जो है मस्टर्ड की वैरायटी है, ठीक, झुंसिया की बोलते हैं। क्रांति, रोहिणी, पूसा बोल्ड, वरुणा। जो नई वैरायटी है लक्ष्मी, वसुंधरा, आशीर्वाद, बसंती, पुफा जयकिशन। पुफा जयकिशन जो है बायो नाइन, इसे बायो नाइन जीरो टू बोलते हैं। ये पहली फर्स्ट हाइब्रिड, फर्स्ट जो है वो आपकी बायोटेक्नोलॉजी बायोटेक्नोलॉजी द्वारा विकसित वैरायटी है, ठीक, जिन्होंने बी एल चोपड़ा ने विकसित की थी, ठीक है। N R C H B पाँच सौ सिक्स, ये पहली हाइब्रिड वैरायटी है मस्टर्ड की, ठीक। आ जाओ आगे। अब सिस्मम बचा हुआ है, इसमें लिखा नहीं है, बता देता मैं। सिस्मम जो है तिल बोलते हैं जिसे, साइंटिफिक नेम क्या होता है, सिस्मम इंडिकम होता है, फैमिली पेडिलियसी होती है, उत्पत्ति स्थान इंडिया होता है। सिस्मम क्रॉप जो है अठारह से बीस परसेंट इसके अंदर क्या होता है, प्रोटीन होती है, पचास परसेंट तक ऑयल होता है, ठीक। क्वीन ऑफ ऑयल सीड बोलते हैं ज़्यादातर, regretted queen of, sorry queen of oil seed नहीं, regretted queen of oil seed. अच्छा, क्लाइमेट जो है आ, वो आपकी ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट चाहिए होती है, ट्वेंटी फाइव से twenty seven degree Celsius temperature चाहिए होता है। रेनफॉल पाँच सौ से साढ़े छः सौ millimetre. Soil well drained light loam soil अच्छी चाहिए होती है, तीन से चार किलो इसकी सीड रेट पड़ती है, ठीक। और स्पेसिंग थर्टीन टू थर्टी रखते हैं। आगे आ जाओ, एवरेज यील्ड आठ से दस कुंटल, ठीक, इंपॉर्टेंट नहीं है। सनफ्लावर में आ जाओ, हेलियंथस एनुअस साइंटिफिक नेम होता है, फैमिली कंपोजिटी होती है, ठीक। उत्पत्ति स्थान मैक्सिको होता है। अच्छा, जो सनफ्लावर होती है ये डे न्यूट्रल प्लांट होता है, ठीक। जो इसका इन्फ्लोरोसेंस होता है वो आपका कैपिटुलम यानी मुंडक होता है, पुष्पक्रम मुंडक होता है। सनफ्लावर जो है पैंतालीस से पचास परसेंट ऑयल होता है इसके अंदर। ये कूल क्लाइमेट इसके अंदर या जर्मिनेशन का टाइम कूल क्लाइमेट चाहिए होती है, ठीक। टेम्परेचर में आ जाओ, टेम्परेट रेंज में जो आठ से चौबीस, आठ से चौबीस डिग्री टेम्परेचर इसके लिए सुटेबल होता है, ठीक। ऑप्टिमम टेम्परेचर बीस से पच्चीस डिग्री सेल्सियस, ठीक, यही इंपॉर्टेंट है। बेस्ट टेम्परेचर दस डिग्री सेल्सियस, ठीक है। आ जाओ, सॉइल जो है आ, इसके लिए सॉइल की बात करेंगे तो ऑप्टिमम जो सॉइल है इसके लिए वो आपकी कौन सी, वाइड रेंज लोम सॉइल मेरे हिसाब से, हाँ लोम सॉइल ही अच्छी होती है, लोम सॉइल, ठीक है। और जो ऑप्टिमम पीएच है वो सिक्स पॉइंट फाइव से eight point five degree, eight point five pH होता है, ठीक, कुछ भी बोले। अच्छा खत्म हो गया, बचा कुछ, शुगर कैन तो हो ही गया था, हो ही गया। ये हो गई ऑयल सीड। टी में आ जाओ भैया, कुछ टी में देखो, क्वीन ऑफ बिवरेज बोलते हैं, उत्पत्ति स्थान चाइना है, ठीक। India largest producer consumer exporter है टी का, ठीक है भैया। दार्जिलिंग टी को जी I tag दिया गया सबसे पहले। टबेको, टबेको रह गई ना, टबेको बाद फिर तो खत्म हो जाएगा ना, आखिरी टबेको ही है, हाँ चलो टबेको कर देते हैं, ठीक। आखिरी टबेको ही है, टबेको खत्म हो जाएगा। देखो टबेको में क्या है, टबेको में तुम्हारा है साइंटिफिक नेम क्या होता है, निकोटिना टबेकम। फैमिली क्या होती है, सोलेनेसी होती है। क्रोमोसोम्स क्या होते हैं, अड़तालीस होते हैं। तीन बात क्लियर। उत्पत्ति स्थान सेंट्रल अमेरिका। इंडिया टबेको दो तरीके की होती है इंडिया में, इंडियन में टबेकम और रस्टिका, ठीक, रस्टिका और टबेकम। अच्छा भैया नीचे बढ़ो, हाँ टबेकम और रस्टिका। टबेकम में कितनी परसेंट निकोटीन होती है, ठीक, पॉइंट फाइव से फाइव पॉइंट फाइव, ठीक, और रस्टिका में कितनी होती है, थ्री पॉइंट फाइव से एट। दो बात क्लियर। प्लांट की हाइट जो होती है एक सौ पचास से दो सौ पचास सेंटीमीटर होती है इसमें टबेकम में, और जो रस्टिका में होती है वो आपकी स्मॉल होता है टबेकम से, ठीक। हुक जो टबेकम होता है वो स्मोकिंग और चिविंग टाइप के लिए होता है, ये लाइट सॉइल में अच्छा होता है। ये आपका जो निको रस्टिका होता है वो हाई जो हैवी सॉइल उसमें अच्छा होता है, हुक्का चिविंग और स्नफ पर्पज़ के लिए अच्छी होती है। इंडियन टबेको जो है इसे फ्लू कर्ड वर्जीनिया भी बोलते हैं, इस सिगरेट तम्बाकू या मेजर एक्सपोर्ट टाइप होती है, मतलब सिगरेट के लिए काफ़ी यूज होती है। क्लाइमेट की बात करें, ठीक, क्लाइमेट में अगर बात करेंगे तो ट्रॉपिकल क्लाइमेट चाहिए इसके लिए, ठीक। एवरेज टेम्परेचर छब्बीस डिग्री सेल्सियस। सॉइल जो है वो आपके लिए एसिडिक सॉइल, हल्की एसिडिक चाहिए, फाइव पॉइंट फाइव से सिक्स पॉइंट फाइव पी एच चाहिए होता है। टॉपिंग इसी से रिलेटेड है, डी सकरिंग सकर्स को हटाना, प्रीमिंग जो है मैच्योर्ड लीफ को हटा देते हैं, प्रीमिंग कहलाती है, अच्छा प्राइमिंग बोलते हैं। क्यूरिंग जो है इसी से रिलेटेड है, ठीक है। सोडिक सॉइल इसके लिए चाहिए होती है। सीड, आ, सीड के टाइम की बात करें, सीड रेट की बात करें, दो से तीन किलो सीड रेट, ठीक, दो से तीन किलो सीड रेट प्रति हेक्टेयर। अच्छा, और जो सोइंग टाइम है वो आपके अगस्त सितंबर है, ठीक है। टॉपिंग जानते हो, फ्लावर बड को हटाना, डी सकरिंग जो है वो सकर्स को हटाना, ठीक, लेटर ब्रांच को हटाना, प्रीमिंग जो है मैच्योर प्लांट को हटाना, क्योरिंग जानते हो। अच्छा, अब बकवीट, साइंटिफिक नेम क्या होता है बकवीट का, फेगोस्पोरा एस्कुलेंटम होता है, फैमिली पोलीगोनेसी होती है, इसे सीडो सीरियल बोलते हैं, ठीक। और सोइंग टाइम इसका जून जुलाई होता है, ठीक, खत्म। ये आपकी पूरी Agronomy खत्म हो गई। अच्छा, इसमें आपकी पल्सेस रह गई हैं, पल्सेस का वीडियो में आ, हम बना चुके हैं, जो क्विज वाले पोर्शन में होगा या मास्टर वीडियो में होगा, ठीक, सब पल्सेस होंगी, उसको आपको देख लेना, ठीक। पूरी Agronomy भी खत्म हो जाएगी, इसको पूरी Agriculture भी एक बार खत्म कर देंगे, टेंशन मत लो, धीरे धीरे, ठीक। इसको सब्सक्राइब कर दो और अच्छा रहेगा, ठीक है, हमें भी अच्छा लगेगा, ठीक है। फिर Radhe Radhe, thanks to all.